हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और मन लगाकर पढ़ाई वो तो कर ही रहे होंगे। Good morning, very very good morning. एक बार मैं चेक कर लेता हूँ हमारी स्ट्रीमिंग कैसी है, चल रही है नहीं चल रही। Good morning, good morning. आवाज़ क्लियर है मेरी तो एक बार कमेंट कर दीजिएगा कि हाँ जी आवाज़ क्लियर है, तो अपने सेशन को शुरू किया जाए। और आज 28 जुलाई है, तो 28 जुलाई में हिंदू न्यूज़पेपर में जो जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल आए हैं उनको हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग सभी को, नमस्ते। Good morning, good morning, good morning. जल्दी से फटाफट से आ जाइए सभी के सभी, जिससे सेशन को शुरू किया जा सके। आवाज़ क्लियर है मेरी? चलिए, तो दिन की शुरुआत कैसे होनी चाहिए? सफलता हमारी छोटी छोटी कोशिशों का जोड़ है। बहुत शानदार ही बात कही है। सक्सेस क्या है आखिर? सक्सेस आप डे टू डे लाइफ के अंदर में जो छोटे छोटे स्टेप्स लेते हैं वही तो सक्सेस है। बिल्कुल सही बात है, ऐसा तो कभी कुछ होता नहीं है। जैसे मैं फॉर एग्जांपल आपको मान के चले, मान के चलिए कोई रनर है, एथलीट है। अब ऐसा तो होता नहीं है ना कि वो डे टू डे लाइफ के अंदर में कोई प्रैक्टिस ना करें, कोई कुछ ना करें, डायरेक्ट जाएं रेस के अंदर में और वहां पर क्या करें, अचीव करके चले आएं और सक्सेसफुल सक्सेसफुल हो जाएं, अपने टारगेट को अचीव करें। नहीं, उनके लिए क्या है, वो डेली छोटा छोटा क्या करते रहते हैं, प्रैक्टिस करते रहते हैं डेली। कभी एक सेकेंड, माइक्रो सेकेंड्स में स्पीड को बढ़ाना, ये प्रैक्टिस करते रहते हैं। ऐसे अगर हम किसी भी एग्जाम की बात करें और स्पेसिफिकली क्योंकि आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उसकी अगर बात करें, तो आप अगर एग्जाम वाले दिन कैसा परफॉर्म करेंगे ये डिपेंड करता है कि उससे पहले के दिनों में आपने कैसे छोटे छोटे स्टेप लिए हैं। फॉर एग्जाम्पल, क्या आपने कंसिस्टेंसी से डेली पढ़ाई करी, पहली बात। क्या आपने मॉक टेस्ट लगाए, दूसरी बात। क्या आपने रिवीजन करा, तीसरी बात। ये सारी चीजें क्या करती हैं, मैटर करती हैं। तो इसीलिए मैं आपको कहने की कोशिश कर रहा हूं कि जो भी आप सफल होंगे, जो भी आप सक्सेसफुल होंगे, उसके पीछे माइक्रो जो स्मॉल स्मॉल थिंग्स हैं, जो स्मॉल स्मॉल स्टेप्स हैं, वो हेल्प करते हैं। मैं एक बार मतलब देखिए, हर चीज़ किसी ना किसी लाइफ के इंसिडेंट से जुड़ी ही होती है और ये चीज़ हमें आनी चाहिए कि अपनी लाइफ के अंदर से चीज़ें निकाल पाएँ। जैसे मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि ये हमने कई बार सुना है, कई बार हमने इस चीज़ को सुना है कि जब बहुत ऊंची चढ़ाई चढ़नी होती है तो ऊंचा नहीं देखा जाता, अपने पास की सीढ़ियों को देखा जाता है। आप सभी, कई लोग आप में से वैष्णो देवी की चढ़ाई पर गए होंगे, वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए। तो वहां पर जब मैं गया तो सीढ़ियों से हम चढ़ाई कर रहे थे और मैं ट्रस्ट में आपको एक बात बताऊं कि आ, वो जब ऊपर की सीढ़ियों को देख रहा था तो मैं परेशान हो रहा था। तो वहां पर जाकर छोटी छोटी सीढ़ियों को देख रहा था, अच्छा अब ये हो गई, ये हो गई पूरी, ये हो गई पूरी, ये हो गई पूरी, यानी कि स्मॉल टारगेट।
लेकर। तो मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, छोटे छोटे अपने टारगेट रखो, बहुत कोई हाईली एम्बिशियस टारगेट भी नहीं रखना आप सभी को, छोटे छोटे टारगेट रखिए। जैसे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, अब एकदम से आप चार बजे नहीं उठ सकते, ट्रस्ट मी ये नहीं फीजिबल है। एकदम से आप दस घंटे नहीं पढ़ाई कर सकते, ये भी फीजिबल नहीं। ह्यूमन ह्यूमन है हम, ह्यूमन के हिसाब से हमें एक्शंस लेने चाहिए, ह्यूमन के हिसाब से हमें क्या करना चाहिए, प्लानिंग करनी चाहिए। मान के चलिए अगर आपको सुबह जल्दी उठना है तो धीरे धीरे चीज़ें क्या करिए, उसको आगे बढ़ाना शुरू कीजिए। जैसे आप मान के चलिए अभी सात बजे उठते हो तो सात बजे से पहले उसको पंद्रह मिनट पीछे की तरफ करो, फिर पंद्रह मिनट और पीछे करो, फिर पंद्रह मिनट, ऐसे चलो। एकदम से करोगे तो परेशान रहोगे। देखिए एक और चीज़ समझिए, यूपीएससी के प्रिपरेशन में एक्सट्रीम इमोशंस को हमें अवॉइड करना चाहिए। एक्सट्रीम इमोशंस कौन से, जैसे मान के चलिए कोई रिलेशनशिप में आना हो गया, ब्रेकअप करना हो गया, किसी से लड़ाई हो गया, किसी से झगड़ा हो गया। मान के चलिए कई बार बहुत अच्छी चीज़ें चल रही हैं अपनी पढ़ाई, आप अगर आठ बजे भी उठ रहे हो फिर भी उसके बाद में आप दस घंटे पढ़ाई कर रहे हो, लेकिन आसपास में माहौल ऐसा बना हुआ है जी हम सुबह चार बजे उठ के पढ़ाई करना शुरू कर देते हैं। अब आप अपने आप को क्या करोगे, फोर्स करोगे। अब अपने आप को जब फोर्स करोगे कि भाई सुबह तुझे भी चार बजे उठना है, अब जब सुबह चार बजे उठने के लिए आप अपने फोर्स करोगे तो वहां पर आपकी एनर्जी, मैक्सिमम एनर्जी क्या हो जाएगी, इसके अंदर में वेस्ट हो जाएगी। इसलिए मैं ये कहने की कोशिश करूं, जो आपके लिए जैसा है उसको वैसे करिए और धीरे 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 स्विफ्टली हंड्रेड डेज लीजिए, यानी कि तीन महीने लीजिए उसको चेंज करने के लिए, एकदम से कुछ नहीं होगा। और आप सभी मेरे प्यारे दोस्तों ये जानते हैं कि यूपीएससी का LIVE Foundation Batch, ये थर्ड बैच है, दो बैच ऑलरेडी चल रहे हैं, बहुत ही अच्छा उसका रिस्पॉन्स है। वहां पर आपके लिए एक अगस्त से इसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी, रोज शाम को छह बजे इसकी क्लासेस हुआ करेंगी। एक अगस्त से इसकी क्लासेस है दोस्तों। आपको ये कितने मिल सकता है, अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये आपको मिल जाएगा। वैसे इसकी क्या प्राइस है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। कोड क्या यूज करना है, पीआरटी लाइव कोड यूज करना है दोस्तों। चलें, आप सभी जानते हैं दोस्तों ये आज के इंपॉर्टेंट हेडलाइंस हैं, ये आप भी आप देख सकते हैं। प्लस में इसका पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा, Prashant Tiwari पीडीएफ नाम का एक टेलीग्राम चैनल है, वहां पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। चलें फटाफट से शुरू करते हैं अपना सबसे पहला आर्टिकल पामला से रिलेटेड। पामला यानी कि prevention of money laundering act. अच्छा आर्टिकल है ये वाला, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो दरअसल सबसे पहली बात तो आपने रिसेंटली एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का नाम बहुत ज़्यादा सुना होगा, जिसको शॉर्ट में ईडी बोला जाता है। ईडी ने आज यहाँ छापेमारी करी, आज ईडी ने यहाँ पर नोटिस दे दिया, आज ईडी ने इनको समन कर लिया। अभी रिसेंटली न्यूज़ में भी चल रहा है सारा का सारा प्रोटेस्ट वगैरह सारी चीज़ें चल रही हैं। तो एक तो ईडी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, समझिए इस चीज़ को। एक तो ईडी इंपॉर्टेंट है, और ईडी को पावर कहां से मिली, ईडी जो काम कर रहा है वो किसके तहत में, एक एक्ट है PAMLA, prevention of money laundering act, उसके तहत में काम कर रहा है। अब कई ये सुप्रीम कोर्ट में क्वेश्चन किया गया कि पामला के तहत में जो ईडी के पास में पावर है किसी को भी समन करने की, अरेस्ट करने की, रेड करने की, किसके अंडर में, पामला के अंडर में, ये क्या है, इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि नहीं, जो पावर अरेस्ट करने की, रेड करने की, इवन प्रॉपर्टी को जब्त करने की, वो भी जो पावर है वो क्या है, बिल्कुल सही है, उसमें कुछ भी नहीं है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी ये बोला कि जो मनी लॉन्ड्रिंग जो जिरे चल रही थी वहां पर ये बोला गया कि मनी लॉन्ड्रिंग इतना ही हीनस है जितना टेररिज्म है। तो मनी लॉन्ड्रिंग एक्चुअली में है क्या, ये भी आपको समझ में आना चाहिए। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब क्या होता है? मान के चलिए किसी इलीगल तरीके से पैसे को कमाना, जैसे ड्रग्स के थ्रू, टेररिज्म के थ्रू, सेक्सुअल ट्रैफिकिंग के थ्रू, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के थ्रू, बहुत सारे आर्म्स के डील के अंदर में, इन सब चीजों के कारण में क्या है, अगर आप पैसा कमाते हैं तो इसको कैसे टैकल किया जाए, उसके लिए क्या किया गया था, ये एक्ट लाया गया पामला। अब पामला के अंदर में रिसेंटली क्या हुआ, तो इसको कब लाया गया था वैसे 2002 में लाया गया, प्लीज याद रखिएगा, prevention of money laundering act 2002। इसके तहत में क्या मिलता है, ईडी को पावर मिलती है, ईडी को पावर मिलती है। अब रिसेंटली क्या हुआ, इसके अंदर में अमेंडमेंट किया गया था। अब इसके अंदर में अमेंडमेंट करने के साथ में क्या गया था, सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री बहुत ज्यादा न्यूज में आपको याद रखिएगा। सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री ये कहता है कि कई बार जब हम क्या करते हैं, किसी को अरेस्ट करते हैं तो स्टेट यानी कि सरकार के ऊपर में जिम्मेदारी होती है कि उसको यह प्रूव करना कि भाई इसने एक क्राइम किया है, यानी कि ओनस किसके ऊपर में होता है प्रूफ करने का। लेकिन सेक्शन थ्री ये कहता है कि अगर मान के चलिए पामला के अंडर में किसी को अरेस्ट किया गया तो जिसको अरेस्ट किया गया है उसकी जिम्मेदारी यह है कि भाई मैं बेकसूर हूं, बेगुनाह हूं, मेरा कोई भी लेना देना नहीं है मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड। ये क्वेश्चन गया, ये क्वेश्चन गया कि पामला के तहत में जो पावर दी गई है, क्या है, जो पावर दी गई है किसको, ईडी को, वो क्या है, बहुत ज्यादा है, उसको कंट्रोल करना चाहिए। जो इनके पास में पावर है, किसी को भी समन कर देना, किसी को भी कहीं भी रेड कर देना, कहीं पर भी किसी को अरेस्ट कर लेना, तो आरोप यह लगाया जाता है कि ईडी का इस्तेमाल किया जाता है किसके द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा, और क्या करते हैं, गवर्नमेंट अपने अपोजिशन को शांत करने के लिए, चुप करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। इन शॉर्ट ये पूरी की पूरी कहानी है। मैं फिर एक बार समझा दूं, एक एक्ट है क्या, prevention of money laundering act, जिसको हम पामला बोलते हैं, पीएमएलए, 2002 में पास हुआ। ये क्या है, इसका मतलब ये नहीं कि ईडी 2002 में स्टैब्लिश हुआ, नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर में ईडी डिपार्टमेंट पहले से ही था, लेकिन इस एक्ट ने उसको ये पावर दी कि मान के चलिए कोई भी अगर ऐसा रिलेटेड है, किस चीज से रिलेटेड है, मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड एक्ट है, तो ईडी उसको क्या करेगा, इंक्वायर करेगा। ईडी क्या है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। ईडी कोई पर्सन नहीं, ईडी क्या है, एक एनफोर्समेंट एजेंसी, जैसे पुलिस, सीबीआई, ऐसी वो भी क्या है, एनफोर्समेंट एजेंसी है, इन्वेस्टिगेटिंग बॉडी है। प्लीज इस चीज को याद रखिएगा। तो यानी कि ईडी पहले से थी, पामला एक्ट पास किया गया, उसके तहत में ईडी को पावर दी गई। बिल्कुल सही बात है, यहां तक आपको बिल्कुल समझ में आ गया। अब रिसेंटली अमेंडमेंट किया गया और उसके अंदर में अमेंडमेंट करके ये बोला गया कि क्या नाम है, इसके अंदर अमेंडमेंट किसके अंदर में किया गया, पामला के अंदर अमेंडमेंट किया गया, और ये कहा गया कि ईडी अब क्या कर सकती है, किसी की प्रॉपर्टी को भी जब्त कर सकती है, सारी चीज कर दिया, यानी उसकी पावर को और ज्यादा बढ़ा दिया। तो ये क्वेश्चन उसके समय पर क्या गया, कोर्ट के अंदर में गया हुआ, और सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि क्या ये जो पावर है, जो पामला एक्ट है, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, वो लीगल है। प्लीज इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश करी है। तो Supreme Court on Wednesday upheld the core amendment made to Prevention of Money Laundering Act to PAMLA. Please याद रखिएगा, मैं फिर कह रहा हूं, पामला एक्ट क्या है आपका, क्या है, यह है 2002 का। इसके अंदर में अमेंडमेंट किया गया 2017 के अंदर में, और उस अमेंडमेंट के थ्रू क्या हुआ, बहुत ज्यादा पावर दी गई। जैसे मान के चलिए अरेस्ट से रिलेटेड, समन से रिलेटेड, रेड से रिलेटेड, बेल से रिलेटेड, ऑलमोस्ट मान के चलिए इम्पॉसिबल सा हो जाता है बेल मिलना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो अमेंडमेंट किया गया क्या, proof of innocence to the accused, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्या किया गया, चेंज किया गया इस अमेंडमेंट के थ्रू। अब इसको क्या किया गया था, क्वेश्चन किया गया था कि ये जो चीजें करी जा रही हैं, क्योंकि इसको पॉलिटिकल टूल की तरह यूज किया जा रहा है। पामला के तहत में किसके पास पावर है, ईडी के पास में पावर है। और ईडी ऐसे क्या करता है, जो अपोजिशन के लीडर हैं उनको क्या कर रहा है, वहां पर अरेस्ट कर रहा है, सारी की सारी चीजें, ठीक है, क्लियर है। तो ये सारी की सारी चीजें, ठीक है, क्लियर। नहीं मेरा बर्थडे नहीं है भाई, किसी को भी नहीं, मेरा आज बर्थडे नहीं है। ये क्या होता है, अटेंशन के लिए किया जाता है कई बार, आ, कई लोग मैसेज करते रहते हैं आज सर का बर्थडे वो ये तो, लेकिन वो मजे ही लेते हैं, ठीक है। तो प्लीज याद रखिएगा यहाँ पर। तो Prevention of Money Laundering Act क्या है, ये दो पॉइंट नोट कर लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात तो एक वियना कन्वेंशन हुआ था जहां पर यह कहा गया कि मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना है, उसके प्रति हमारी कमिटमेंट थी, इसलिए ग्लोबल कमिटमेंट पर जो इंडिया की कमिटमेंट थी, इसलिए हमने क्या किया, पामला एक्ट को पास किया, Prevention of Money Laundering Act. कब, 2002 के अंदर में। प्लीज याद रखिएगा इसको, प्लीज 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 याद रखिएगा। और इसके अंदर बहुत सारे प्रोविजन है, जैसे मान के चलिए कि कोई प्रॉपर्टी अगर किसी ने एक्वायर करी है किसके थ्रू, मान के चलिए कोई ड्रग्स का धंधा करता है, बिजनेस करता है, उसके थ्रू उसके पास पैसा आया और उस पैसे से उसने क्या किया, कोई प्रॉपर्टी खरीद ली, तो उस प्रॉपर्टी को जब्त करना, उस प्रॉपर्टी को बेच देना, ये सब क्या होता है, इसके पास में, किसके पास में ताकत है, ईडी के पास में पावर है पामला के तहत, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। और अभी क्या किया, 2017 के अंदर में इसमें अमेंडमेंट भी किया गया है, प्लीज याद रखिएगा। मैं फिर कह रहा हूं उसका सेक्शन थ्री ये जरूर याद रखना, सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री क्या कहता है, वो ये कहता है, दरअसल पहले क्या था, 2017 के अमेंडमेंट से पहले ये था कि मान के चले किसी को अगर अरेस्ट किया गया तो को किसके ऊपर में, यानी कि पुलिस यानी कि स्टेट के ऊपर में जिम्मेदारी होती थी ये प्रूफ करने की, भाई जिसको हमने अरेस्ट किया ये क्या है, गुनहगार है। लेकिन इसको हमने रिवर्स कर दिया, हमने रिवर्स कर दिया, यानी कि जिसको हमने अरेस्ट किया अब उसके ऊपर जिम्मेदारी है, ओनस है कि वो ये प्रूफ करे कोर्ट के अंदर में कि मैं बेकसूर हूं, मेरा कोई भी गुनाह नहीं है। प्लीज याद रखिएगा, ये कई बार बच्चों को परेशान करता है, इसलिए प्लीज इसको याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है।
ठीक है, क्लियर है। और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट क्या होता है? ये enforcement directorate specialised financial investigation agency है जो किसके अंदर में, department of revenue, ministry of finance के अंदर में काम करते हैं। 1956 के अंदर में एनफोर्समेंट यूनिट नाम की एक चीज बनी थी, ठीक है, किसके अंदर में, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट 1947 के तहत। बाद में इसका नाम चेंज हो गया, 1957 में इसको एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट बोल दिया। ईडी दो तरीके का काम करती है, एक फेमा और दूसरा कौन सा, पीएमएलए, पामला। इन दोनों से रिलेटेड क्या करती है, सारे के सारे प्रोविजंस को देखती है। इवन आपको यह भी पता होना चाहिए कि पामला के तहत में स्पेशल कोर्ट भी बनाई गई है, स्पेशल कोर्ट्स भी बनाई गई हैं और वहां पर क्या होती है, इनकी हियरिंग होती है। ठीक है, क्लियर है, ठीक है, ठीक है। तो प्लीज इस प्रोविजन को याद रखिएगा। सबसे पहली बात तो पामला, तो पामला के तहत में किसको पावर मिल रही है, ईडी को। ये फ्लो चार्ट बनाए दे रहा हूं आपको। अब रिसेंटली जहां जहां पर इलेक्शन हो रहे हैं, ऐसा ऑपोजिशन आरोप लगा रहा है कि जहां जहां पर इलेक्शन होते हैं ऑपोजिशन के पार्टी मेंबर्स को क्या किया जाता है, अरेस्ट कर लिया जाता है, उनको समन किया जाता है, उनको क्या किया जाता है, अरेस्ट कर लिया जाता है, उनको क्या किया, धमकाया जाता है। ये कई क्या किए गए, कई सारे आरोप लगाए गए कि पामला के थ्रू क्या कर रही है सरकार, इनका इस्तेमाल कर रही है। और इसके बेसिस पर क्या किया जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट में केस किया गया कि पामला क्या है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और जब वहां पर गया केस, जब वहां पर गया अनकॉन्स्टिट्यूशनल वाला, तो सुप्रीम कोर्ट ने जो ईडी की पावर है पामला के थ्रू, उसको कहा कि बिल्कुल सही है, इसमें कोई भी चीज अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। क्लियर है? क्लियर है? यहां तक बिल्कुल क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट? मैंने इन शॉर्ट इसलिए समझा दिया क्योंकि मैक्सिमम बच्चे फिर बाद में कमेंट करते हैं कि सर वो वाला दोबारा से रिपीट कर दो, तो इसीलिए मैंने इसको डिटेल में यहां पर समझा दिया आप सभी को। ठीक है, अगला आर्टिकल बीएसएनएल से रिलेटेड है। 2019 का अगर आपको ध्यान होगा तो 2019 के अंदर में भी क्या किया था, पैसा प्रोवाइड किया गया था बीएसएनएल को। पैसा प्रोवाइड कराने का मतलब क्या, आ, कि जैसे बीएसएनएल क्या है, बहुत ज़्यादा क्राइसिस में चल रहा था, तो ये कहा गया कि 2019 में जो पैसा प्रोवाइड किया गया है उससे बेनिफिट ये मिलेगा कि बीएसएनएल अपना जो लॉस है उसको धीरे धीरे कम कर देगा। दरअसल पहले के ज़माने में बीएसएनएल ही एक ऐसा नेटवर्क हुआ करता था जो किसी भी देश के कोने में चले जाओ वहां पर बीएसएनएल ही मिलता था। ठीक है, फिर धीरे धीरे सिचुएशन ऐसी आई कि बीएसएनएल का नेटवर्क जाने लग गया और इसलिए भी प्रॉब्लम आई कि जो कॉम्पिटिटिव मार्केट है, जैसे फोर जी की मार्केट है, अब यहां पर अब बात की जा रही है बीएसएनएल के फोर जी की। आप खुद सोचिए जब थ्री जी फोर जी का जमाना जाने वाला है, मतलब फाइव जी की बात हो रही है, जाने वाला तो कहीं नहीं है, फाइव जी इंडिया में आते आते बहुत समय लग जाएगा, तब अब बात की जा रही है बीएसएनएल के लिए फोर जी नेटवर्क की। तो आप खुद सोचिए जब आप कॉम्पिटिटिवनेस ही नहीं रहेगा तो आप मार्केट में सर्वाइव कैसे करेंगे? और जब आप मार्केट में सर्वाइव नहीं करेंगे, क्योंकि आपके पास में एम्प्लॉइज तो हैं, उनको सैलरी तो देनी है, अब जब सैलरी देनी है तो इसके लिए क्या चाहिए, पैसा तो चाहिए। अब आप वहां से प्रॉफिट तो कमा नहीं पा रहे, अब प्रॉफिट अगर नहीं हो रहा है तो दो ऑप्शन बचते हैं, या तो आप उसको क्या करो, डिसइन्वेस्ट कर दो। अब जैसे ही वहां पर डिसइन्वेस्टमेंट की बात आई, वहां पर क्या हुआ, तुरंत तुरंत लोगों ने प्रोटेस्ट किया कि भाई साहब इतने सारे लोग यहां पर जॉब करें, अगर डिसइन्वेस्टमेंट कर देंगे तो क्या होगा। पहली बात तो ये समझिए, यहां पर समझिए। दूसरी बात, सरकार ने कहा अच्छा ठीक है चलो ये नहीं करते हम, इनमें क्या करते हैं, पैसा डालते हैं। पैसा डालते हैं, उसके अंदर में क्या क्या उन्होंने अनाउंसमेंट ये करी है कि हम एक पॉइंट चौसठ, वन पॉइंट सिक्स फोर लाख करोड़ रुपया क्या करेंगे, बीएसएनएल को रिवाइव करने के लिए हम इसके अंदर में डालेंगे। ठीक है, अब इसके अंदर में भी मजे की बात ये सुनो कि इसके अंदर में एक लाख, एक पॉइंट चौसठ लाख करोड़ रुपया डायरेक्ट पैसा नहीं जाएगा, कैश, कैश कितना जाएगा, सिर्फ और सिर्फ तिरालीस हजार नौ सौ चौसठ करोड़ रुपए बस। बाकी सारा पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए, फोर जी स्पेक्ट्रम के लिए, उसके लिए क्या नाम है आपके जैसे क्या नाम, वो जो ऑपरेशनल जो कॉस्ट होती है, एडमिनिस्ट्रेटिव जो कॉस्ट होती है, उसके लिए उसमें इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, प्लीज याद रखिएगा ये सारी की सारी चीजें। क्या चल रहा है यहाँ पर, अभी मार्क्स नहीं आते हैं, मार्क्स आपके जब exam क्लियर हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, इंटरव्यू, उसके बाद में सब चीज़ें हो जाएंगी, फाइनल लिस्ट आ जाएगी, उसके बाद मार्क्स पता चलता है कि आपके Prelims में, Mains में और इंटरव्यू में मार्क्स कितने आए। ठीक है, क्लियर है, चलें तो ये समझ में आ गया। यहाँ पर अब काफी समय से ही कहा जा रहा है, देखिए इसकी मैं कहानी एक बार समझाने की कोशिश करता हूँ। ये सारे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, ये चीज काफी समय से क्वेश्चन आ रहा है, प्राइवेटाइज या फिर गवर्नमेंट की भाषा में बोले तो हम क्या, डिसइन्वेस्टमेंट, ये क्वेश्चन काफी समय से आ रहा है, इसके ऊपर में काफी समय से क्वेश्चन मार्क लगता रहता है। गवर्नमेंट प्राइवेटाइज का मतलब क्या है, एक चीज समझने की कोशिश करिए। 1991 से पहले, 1991 से पहले इंडिया के अंदर मैक्सिमम जो यूनिट्स थी वो किसके अंडर में थी, गवर्नमेंट के अंडर में थी मैक्सिमम। लेकिन हमने 1991 के बाद में क्या किया, हमने, हमने क्या किया, रिफॉर्म किया, जिसको हम एलपीजी रिफॉर्म्स भी बोलते हैं। जब हमने रिफॉर्म किया उसके अंदर में हमने कहा कि अब प्राइवेट एंटिटीज भी इसमें क्या कर सकती हैं, एंटर कर सकती हैं। अब जैसी प्राइवेट एंटिटीज आती हैं तो प्राइवेट एंटिटीज पैसा उनके पास में ज्यादा होता है और उनके पास से पैसा उठाने का भी कैपेसिटी रहती है, मार्केट से पैसा उठा सकते हैं। और उसके कारण में धीरे धीरे क्या होने लग गया, ये मैक्सिमम जगह पर यह देखा गया कि जो गवर्नमेंट एंटिटीज है एक ही फील्ड के अंदर और प्राइवेट एंटिटीज है, वहां पर जो एफिशिएंसी है प्राइवेट एंटिटीज की क्या है, ज्यादा है, और गवर्नमेंट जो एंटिटीज है वो हमेशा क्या रह रही है, लॉस मेकिंग में रह रही है। अब रिसेंट टाइम के अंदर में एक और चीज समझने की कोशिश, कनेक्ट करिए, डॉट से डॉट कनेक्ट करिए। और उसके बाद में क्या हुआ, गवर्नमेंट्स आती रही, सारी चीजें होती रही। 2014 के अंदर में प्रेजेंट गवर्नमेंट आई।
ये ऐसा नहीं है कि फिस्कल कंसोलिडेशन की बात सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट गवर्नमेंट ही करती है, नहीं। फिस्कल कंसोलिडेशन का मतलब ये होता है कि अपना एक्सपेंडिचर कम करना और रेवेन्यू को ज्यादा करना, यानी कि आपको फिस्कल को क्या करना है, कंसोलिडेट करना है। तो ऐसा नहीं है प्रेजेंट गवर्नमेंट, लेकिन इन्होंने बहुत एग्रेसिवली काम करना शुरू किया। अब जब एग्रेसिवली काम करना शुरू किया तो आपको पता होगा इन्होंने कई सारी स्कीम्स को क्या किया, रैशनलाइज किया, जिससे क्या हो, एक्सपेंडिचर के ऊपर में खर्चा कम हो, क्योंकि फिस्कल कंसोलिडेशन करना है, और साथ में रेवेन्यू कैसे इंक्रीज हो, यह सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है। तो रेवेन्यू इंक्रीज करने के लिए एक बहुत अच्छा एक प्रोसेस अपनाया गया, वो क्या अपनाया गया, डिसइन्वेस्टमेंट। और गवर्नमेंट ने क्लियर कट एक बात बोली थी कि हमारा बिजनेस करने का कोई भी बिजनेस नहीं है, हमारे को बिजनेस करना ही नहीं, गवर्नमेंट का रोल बिजनेस करना होता ही नहीं, इसलिए हम क्या करेंगे, जितनी भी एंटिटीज हैं उनको हम क्या करेंगे, स्ट्रेटेजिक वे में क्या करेंगे, डिसइन्वेस्ट कर देंगे। और कुल मिलाकर यह कहा गया कि सिर्फ चार ब्रॉड कैटेगरी में हमारी क्या रह जाएंगी कंपनीज, यानी कि एंटिटीज रहनी चाहिए, बाकी सारी की सारी क्या हो जानी चाहिए, डिसइन्वेस्टमेंट हो जानी चाहिए। अब जब यह बात कही गई तो बहुत सारे लोगों ने, आपको पता है भारत के अंदर में सारी चीजें रहती हैं, पक्ष है तो विपक्ष है, प्रोटेस्ट होना शुरू हुआ। अब जब प्रोटेस्ट होना शुरू हुआ, आपको पता है एयर इंडिया, एयर इंडिया वाला भी कॉन्सेप्ट याद रखिए, अभी टाटा ने क्या किया, उसको डिसइन्वेस्टमेंट के, के प्रोसेस के अंदर में बिडिंग करके वापस ले लिया अपने पास में, पहले टाटा गई था, फिर उसके बाद में हो गया। तो यहां से मेजर क्वेश्चन ये आता है कि क्या डिसइन्वेस्टमेंट लॉन्गर रन के लिए सही है या फिर डिसइन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव से सही है या गलत है। ये मेजर क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर में आ सकता है कि किस हद तक आपको लगता है कि जो डिसइन्वेस्टमेंट, अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं, छोटा सा एग्जांपल देता हूं कि जैसे बीएसएनएल की बात की जाती है तो बीएसएनएल को सिर्फ और सिर्फ आप ऐसी एंटिटी मत समझिए कि बस वो क्या है, एक प्रॉफिट नहीं दे रही है। यहां से आपको एक और चीज समझनी पड़ेगी कि जो गवर्नमेंट की एंटिटीज होती हैं वो सबसे बड़े एम्प्लॉयर होते हैं। जॉब सिक्योरिटी, जॉब क्रिएशन के अंदर में जो गवर्नमेंट एंटिटीज हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। और रिसेंट टाइम के अंदर में गवर्नमेंट एंटिटीज के अंदर में जॉब नहीं होना, ये भी क्या है, एम्प्लॉयमेंट रेट गिरना, जो ऑलरेडी मैंने आपको बताया, अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ रहा है, एम्प्लॉयमेंट रेट गिर रहा है, वो वो भी इसके कारण है। दूसरी चीज यहां से एक और चीज समझिए, बीएसएनएल एक ट्रस्टेड, क्योंकि देखिए एक चीज समझिए, कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन एक ऐसा स्फीयर है जहां पे गवर्नमेंट को रहना चाहिए, क्योंकि जब कंट्री की सॉवरेनिटी इंटीग्रिटी के ऊपर में खतरा हो तो वहां पे गवर्नमेंट के पास में एक ऐसी एंटिटी हो जो हर एक एरिया में, हर एक रीजन में काम कर सके, क्योंकि आप ये चीज प्राइवेट एंटिटीज से नहीं उम्मीद कर सकते, एक हद तक वो फिर भी कर देंगे, लेकिन प्राइवेट एंटिटीज का हमेशा एम और गोल क्या होता है, प्रॉफिट, हमेशा प्रॉफिट रहता है। तो यहां पर यह भी चीज हमें इंश्योर करनी पड़ेगी। और तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज, अभी भी अगर देखा जाए तो जो प्राइवेट एंटिटीज के मुकाबले में अभी भी अगर देखा जाए, अब तो धीरे धीरे चेंज हो रहा है, जो बीएसएनएल है उसका कवरेज पैन इंडिया था, उसके टावर्स, उसके नेटवर्क पैन इंडिया थे, तो हम क्या कर सकते थे, इनको अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते थे। बट धीरे धीरे वही लाल फीताशाही, एफिशिएंसी नहीं है, इसका बार बार राग अलापते रहना, ये सब चीज़ें करते करते प्रॉब्लम क्या हुई, धीरे धीरे हम किसकी तरफ चले गए कि ये लॉस मेकिंग एंटिटी बन गई। सेम पर्सन ही होंगे, जैसी ये प्राइवेट हाथों में जाएगी वैसे ये क्या होगी, प्रॉफिट मेकिंग एंटिटी बन जाएगी। और इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए क्या किया गया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है क्या, पैकेज, कि कैसे बीएसएनएल को रिवाइव किया जाए। इसके लिए आप सभी को पता होगा बीएसएनएल और जो दिल्ली का एमटीएनएल है उसको क्या किया गया था, मर्ज भी किया गया था अभी लास्ट ईयर। ये सारी की सारी चीजें क्या है, इंटरकनेक्टेड है, प्लीज इनको याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है, प्लीज याद रखना सारी की सारी चीजें, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है यहां तक किसी को भी कोई डाउट? तो काफी समय से चल रहा है और ये आपके एग्जाम में इसी पर्सपेक्टिव से आएगा कि क्या आपको ऐसा लगता है। अब जैसे कई बार में आ, कई बार में क्वेश्चन ये भी पूछा गया, एक जगह पे आया था मेंस के अंदर में क्वेश्चन आया था, शायद एमपी में आया था या यूपी में आया था, वहां पे क्वेश्चन ये आया कि किस हद तक सही है। ये देखिए क्वेश्चन को समझने का कॉन्सेप्ट देखिए कि किस हद तक सही है, क्योंकि जब आप पैसा यहाँ पर बीएसएनएल में लगा रहे हैं तो वो कहां से आ रहा है, गवर्नमेंट से पैसा आ रहा है, और जो गवर्नमेंट से पैसा आ रहा है वो गवर्नमेंट के पास पैसा कहां से गया, टैक्स पेयर। तो क्वेश्चन कई बार पूछा गया, एक बार ये पूछा भी गया कि किस हद तक सही है कि टैक्स पेयर का पैसा एक लॉस मेकिंग एंटिटी में लगाया जाए, ये क्वेश्चन पूछा गया था। लेकिन ट्रस्ट मी दोस्तों, गवर्नमेंट का स्पेस, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन, इन तीन स्फीयर में हमेशा प्रेजेंट रहना ये नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा है। नो डाउट जॉब क्रिएशन है, नो डाउट। एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं मैं आपको, आप, आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि जब ये जो ये क्या नाम होते हैं ना, क्या नाम है आपके प्राइवेट टेलीकॉम सेक्टर होते हैं, क्या होता है, इनको क्या करना पड़ता है, दूसरी जगह पर इनको क्या करना पड़ता है, हमें एक तरीके से इंसेंटिव्स देने पड़ते हैं सरकार को कि भाई इस रीजन के अंदर में भी जाके आप क्या करिए, अपना नेटवर्क लगाइए। क्योंकि जब वहां पर पेनिट्रेशन ही नहीं है, वहां पर उनके पास कंज्यूमर ही नहीं है, तो वो उस रीजन के अंदर में नेटवर्क लगाने से पीछे क्या करेंगे, हेजिटेट करेंगे। वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने से क्या करेंगे, हेजिटेट करेंगे। और यही एक रीजन है भारत के अंदर में, यही सबसे बड़ा रीजन है कि मतलब रीजन है, सबसे बड़ा रीजन यह है कि हमारे यहाँ पर रीजनल डिस्पैरिटी है। किसके लिए? क्योंकि काफी सारी जो डेवलप्ड या फिर मान के चलिए जो प्राइवेट एंटिटीज हैं वो फोकस किसके ऊपर में करती हैं, जो डेवलप्ड एरियाज हैं उनके ऊपर में, डेवलप्ड एरियाज के ऊपर में, वहां पर वो इंफ्रास्ट्रक्चर, वहां पर अपने सेटअप को लगाने की ज्यादा कोशिश करते हैं, क्योंकि वहां पर सारी सुविधाएं उनके पास में अवेलेबल हैं। अब जब ये चीज होती है तो जो हमारे रीजन्स क्या है, अंडर डेवलप्ड हैं, जो नहीं डेवलप्ड है, वहां पर ये अपॉर्चुनिटीज क्रिएट नहीं होती। और उन एरियाज के अंदर में क्या कर सकते हैं गवर्नमेंट के द्वारा, मैं सिर्फ और सिर्फ इसकी बात नहीं कर रहा, जो गवर्नमेंट ओन्ड एंटिटीज हैं वो भी काम कर सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली भारत क्या एक वेलफेयर स्टेट है, जहां पर लोगों की भलाई के लिए हमें क्या करना पड़ता है, काम करना पड़ता है। ठीक है, क्लियर है?
क्लियर क्लियर है? रैशनलाइज करने का मतलब क्या? रैशनलाइज करने का मतलब क्या? जैसे मान के चलिए पहले स्कीम घोषित कर दी गई कि सबको क्या मिलेगा, पांच किलो अनाज मिलेगा। या पहले आपको पता होगा पहले के जमाने में एक स्कीम थी, ये कहा गया कि सबको क्या मिलेगा, एलपीजी गैस सिलेंडर मिलेगा, वो भी सब्सिडी रेट पर मिलेगा। ये गवर्नमेंट आई, इन्होंने कहा कि भाई साहब नहीं, सबको नहीं मिलना चाहिए, इसको रैशनलाइज करो। रैशनलाइज करने का मतलब क्या, जिसको नीड है उसको मिलना चाहिए, उसके अलावा किसी को नहीं मिलना चाहिए। यानी कि सरकार अपना खर्चा कम करना चाह रही है, खर्चा कम करना चाह रही है, रेवेन्यू को बढ़ाना चाह रही है, उसको बोलते हैं फिस्कल कंसोलिडेशन बोलते हैं। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें। अगला article, this is very important for your exam, very very important. अभी पॉपुलेशन और जीएस पेपर वन में पॉपुलेशन ग्रोथ ये टॉपिक है, उससे रिलेटेड आप इसको क्या करिए, कनेक्ट करिए। बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत अच्छा टॉपिक है। दरअसल हम जब पॉपुलेशन की बात करते हैं तो ये कहा जाता है, अभी रिसेंटली ये रिपोर्ट आई, पहले रिपोर्ट आई थी कि 2050 तक हम चाइना को पीछे छोड़ देंगे। अब रिपोर्ट ये आ रही है कि 2030 तक हम चाइना को क्या करेंगे, पीछे छोड़ देंगे। यानी कि विश्व की सबसे ज्यादा जनसंख्या अगर कहीं पर है भारत के अंदर में, ऐसी चीज को हम ले आएंगे। अब जब हम इस चीज की बात करते हैं तो हमारे देश के अंदर में कहा जाता है कि कैसे पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाए। पॉपुलेशन को कंट्रोल करना जरूरी है। इवन 2019 में प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहां से, लाल किला से ये बोला कि आ, क्या नाम है, अगर आप देश के प्रति अगर पेट्रियोटिज्म, देशभक्ति दिखाना चाहते हैं तो पॉपुलेशन कंट्रोल के अंदर में अगर आप कंट्रीब्यूशन करते हैं, अगर आपसे दो ही बच्चे, एक ही बच्चे करते हैं, तो ये भी क्या है, एक प्रकार की देशभक्ति है। कई बार पॉपुलेशन ब्लास्ट वर्ड भी बोला जाता है, जनसंख्या ब्लास्ट, ऐसे कई सारे वर्ड्स को यूज किए जाते हैं कई बार। तो उसके अंदर में दो तीन कॉन्सेप्ट कई बार हमने को पढ़ने को सुनने में मिलता है। टोटल फर्टिलिटी रेट एक ये वर्ड होता है, और एक वर्ड होता है रिप्लेसमेंट लेवल फर्टिलिटी रेट। तो ये दोनों के बीच में आपको डिफरेंस समझना पड़ेगा, इसलिए क्या है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। दरअसल एक चीज समझिए, पॉपुलेशन अभी एक के डाटा के हिसाब से देखा जाए तो इंडिया विश्व के अंदर में, वर्ल्ड के अंदर में क्या है, सेकंड नंबर पर हाईएस्ट पॉपुलेशन वाली कंट्री है। ठीक है, हाईएस्ट पॉपुलेशन होने के कई फायदे भी हैं, कई नुकसान भी हैं। सबसे पहले हम नुकसान वाली अगर बात को देखें तो नुकसान वाली बात यह कही जाती है क्योंकि रिसोर्सेज क्या है, लिमिटेड है। रिसोर्सेज लिमिटेड होने के कारण में इतनी ज्यादा अगर पॉपुलेशन होगी तो उन रिसोर्सेज के ऊपर क्या पड़ेगा, स्ट्रेस पड़ेगा, और रिसोर्सेज क्या होंगे अल्टीमेटली कभी ना कभी तो क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। दूसरा यहां पर परेशानी एक और रहती है, क्या, पॉपुलेशन डेंसिटी। क्योंकि आपने इस चीज को समझा होगा, इस चीज को देखा होगा कि मैक्सिमम लोगों में होड़ लगी रहती है कि कैसे वो शहरों की तरफ जाएं, शहरीकरण होना, अर्बन की तरफ में क्या हो, माइग्रेट करना, मूव करना। अब जब वो चीज होती है तो उसके कारण में जो अर्बन सेंटर है, जो सिटीज हैं, वहां पर क्या होता है, वहां पर भी कई सारे क्या होते हैं, पॉपुलेशन डेंसिटी हो जाए। और पॉपुलेशन ज्यादा होने के कारण में ये चीज आपने ये भी नोटिस करी होगी कि जो बीमारियां होती हैं, जो डिसीजेस।
उनके ऊपर में भी इंपैक्ट पड़ता है। अब रिसोर्सेज का क्रंच, एक नेचुरल रिसोर्सेज आपने पढ़ लिया, दूसरा जो अगर गवर्नमेंट रिसोर्सेज की हम बात करें तो जैसे हेल्थ केयर सर्विसेज हो गया, एजुकेशन हो गया, और भी कई सारी स्कीम्स होगी, उनके ऊपर भी क्या पड़ता है, इंपैक्ट पड़ता है। तो पॉपुलेशन ज्यादा होने के ये नुकसान है। दूसरी तरफ में पॉपुलेशन ज्यादा होने के बेनिफिट भी कई सारे हैं। सबसे पहला बेनिफिट क्या है, डेमोग्राफिक डिविडेंड, जिसकी हम बात करते हैं। जनसंख्या ज्यादा है, ज्यादा आपके यहां पर क्या है, इकोनॉमिक एजेंट्स होते हैं। अब ज्यादा इकोनॉमिक एजेंट्स होंगे तो यानी कि इकोनॉमिक एक्टिविटी उतनी ही ज्यादा होगी, उतनी ज्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ होने के क्या है, चांसेस है। जैसे यहां पर हमने पढ़ा क्या, यहां पर हमने पढ़ा कि अनएम्प्लॉयमेंट भी होने के बहुत ज्यादा क्या रहते हैं, चांसेस है। जनसंख्या इतनी ज्यादा है, सभी को नौकरी तो मिल नहीं सकती सरकारी, ठीक है, ये भी चीज समझिए। दूसरा ये भी कहा जाता है, कई बार कहा जाए, कई बार ये थ्योरी दी भी गई कि भारत जैसा देश है जिसकी सीमाएं इतनी बड़ी हैं, वहां पर सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से भी क्या है, हमें इतनी बड़ी जनसंख्या की क्या है, आवश्यकता है। ऐसा कई बार एक थ्योरी में बोला गया। अब यहां तक समझ में आता है, जब हम बात करते हैं कि पॉपुलेशन को कंट्रोल करना चाहिए, तो पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के कई सारे मेजर्स होते हैं। अब उन मेजर्स को समझ लीजिए जरा एक बार। सबसे पहला मेजर ये होता है गवर्नमेंट के द्वारा इनिशिएटिव लिया जाए। तो गवर्नमेंट के द्वारा बढ़िया, सबसे बढ़िया इनिशिएटिव, सबसे बढ़िया इनिशिएटिव किसको माना जाता है कि गवर्नमेंट ये अनाउंस कर दे कि दो बच्चे की पॉलिसी, टू किड पॉलिसी, कई जगह पे one kid policy, two kid policy, ये सारी अनाउंस कर दे। इसका अनाउंस करने का मतलब ये होता है कि मान के चलिए गवर्नमेंट की जॉब है, गवर्नमेंट की जो फैसिलिटीज हैं, जो सुविधाएं हैं, वो क्या है, उन्हीं को मिलेंगी जिनके दो बच्चे हैं, उनके अलावा किसी को नहीं मिलेगी। ऐसा गवर्नमेंट अनाउंस कर दे। और इसीलिए कई बार कहा जा रहा है कि पॉपुलेशन से रिलेटेड हमें क्या करना चाहिए, बिल लेकर आना चाहिए। एक साइकिल एक कई बार पूछा गया, एक बार क्वेश्चन पूछा गया मेंस के अंदर में कि पॉपुलेशन के कारण में पॉवर्टी होती है या पॉवर्टी के कारण में पॉपुलेशन होती है। ये बहुत बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, बहुत अच्छा। इसको अगली स्लाइड में हम वो भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहां पर आपको समझ में आ गया, ठीक है, ठीक है, यहां तक आपको ये चीज समझ में आ चुकी है। तो दो पॉलिसी ले आए। अब दो पॉलिसी लाने के भी कुछ नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं। यहां पर इस चीज को कनेक्ट करिए। सबसे बड़ी चीज क्या है कि जब दो पॉलिसी लाने की आप बात करते हैं, इसको आप जुडिशियल वे में इंप्लीमेंट नहीं करते हैं तो चाइना वाला हाल हो सकता है। वो हाल क्या हो सकता है, उस चीज को समझिए। जनरली ये कहा जाता है कि मान के चलिए अगर 100 लोग हैं, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, तो यहां पर इतनी फर्टिलिटी रेट होनी चाहिए, क्योंकि इसमें से कुछ लोगों की डेथ भी हो रही होगी, तो इतनी फर्टिलिटी होनी चाहिए कि ये 100 लोगों को क्या किया जाए, रिप्लेस कर दें। क्या कर दें, रिप्लेस कर दिया जाए। न्यू बॉर्न 100 लोगों को। मान के चलिए अगर डेली 100 की डेथ हो रही है तो इनके थ्रू थ्रू क्या हो जाना चाहिए, हो जाए रिप्लेसमेंट, यानी कि टोटल रिप्लेसमेंट रेट एक्स ही चलना चाहिए। लेकिन अगर मान के चलिए ऐसा हो जाए कि आपका फर्टिलिटी रेट, फर्टिलिटी रेट का मतलब क्या है, पहली बात तो ये समझ लीजिए, आइडियली एक विमेन के ऊपर में एक विमेन से कितने बच्चे पैदा हो रहे हैं उनको हम कहते हैं फर्टिलिटी रेट। तो अभी जो हम ये वर्ड सुनते हैं ना 2.1, 2.1 का मतलब ये नहीं है कि दो बच्चे और एक, एक परसेंट बच्चा नहीं। 2.1 का मतलब किसी के तीन है, किसी के एक है, तो एवरेज निकालकर हर देश के मतलब देश के अंदर में हर महिला के ऊपर में 2.1 का एवरेज आना चाहिए, इसको हम बोलते हैं फर्टिलिटी रेट, ठीक है। तो ये कहा जाता है कि इतने फर्टिलिटी रेट होना चाहिए आइडियल कि क्या हो जाए, रिप्लेसमेंट हो जाए। अब मान के चलिए आप बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो गए कि नहीं भाई हमें जनसंख्या कम करनी ही है, जैसे चाइना ने किया और जापान ने किया। इसीलिए चाइना और जापान को बूढ़ा देश कहा जाता है। क्यों? क्योंकि वहां पर न्यू जो जनसंख्या है, जो बच्चे हैं, वो हो ही नहीं रहे, क्योंकि वहां पर ज्यादातर फोकस काम इन सब चीजों के ऊपर है। जैसे वेस्टर्न वर्ल्ड में भी ये हुआ, वेस्टर्न वर्ल्ड में भी ये चीज बहुत बड़ी समस्या हुई कि वहां पर महिलाएं ज्यादातर काम इन सब चीजों में फोकस करने लगे। अब जब इन सब चीजों में और पुरुष भी इन सब चीजों में फोकस करें तो जब मैरिज और शादी ये सारी की सारी प्लानिंग होती है उनके कारण में भी क्या होता है, इंपैक्ट होना शुरू हुआ और वहां पर बच्चे क्या हो रहे, कम होने शुरू हुए। अब इसके कारण में इशू क्या है, जिस चीज के लिए आप इतना ज्यादा खुश हो रहे हो कि हमारे पास में डेमोग्राफिक डिविडेंड है। डेमोग्राफिक डिविडेंड का मतलब क्या कि भारत के पास में विश्व के अंदर में सबसे ज्यादा जनसंख्या ऐसी है जो काम करने वाले, 15 साल की उम्र से लेकर 59 साल की उम्र तक सबसे यंग पॉपुलेशन भारत के पास में है। अब आप सोचिए अगर भारत के पास में यह है तो विश्व के अंदर में हम कितना अच्छा क्या कर सकते हैं, रूल कर सकते हैं। तो ये कहा जाता है कि अगर मान के चलिए इससे कम चले गए हम तो ये टोटल आप क्या करेंगे, उसको रिप्लेस नहीं कर पाएंगे। अब आप रिप्लेस नहीं कर पाएंगे तो क्या होगा, एक समय ऐसा आएगा जब आपके जो आप और हम, हम कभी तो बुढ़ाएंगे ना, बूढ़े हो जाएंगे। अब जब बूढ़े हो गए तो हमें रिप्लेस करने के लिए कोई ना कोई तो आना चाहिए। अब अगर वो नहीं आएंगे तो हमारे देश के अंदर में क्या होगा, सबसे बड़ी समस्या क्या हो जाएगी, ओल्डर पॉपुलेशन ज्यादा हो जाएगी, यंगर पॉपुलेशन कम हो जाएगी। मैं एक अजम्पशन दे रहा हूं कि अगर ऐसा हम चलते रहे तो कई सारे लोग कहते हैं कि समझिए इस चीज को कि नो डाउट आपको फर्टिलिटी रेट कंट्रोल करना है, लेकिन इतना एग्रेसिव भी नहीं जाना कि आपका जो रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट है उससे भी नीचे चले जाओ। और जिस दिन आप उससे नीचे चले गए तो वहां पर समस्या क्या होगी, वहां पर समस्या ये हो जाएगी कि भारत क्या होगा आने वाले समय के अंदर में क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बूढ़ा देश बन जाएगा, ओल्ड। तो इसलिए हमें मेंटेन करके चलना पड़ेगा। अब गवर्नमेंट ने कई सारे इनिशिएटिव्स लिए, जैसे मैं आपको छोटा सा एग्जांपल दूं, जैसे जो कॉन्ट्रासेप्टिव मैकेनिज्म हो गए, प्रोटेक्शन के मैकेनिज्म हो गए, इनको कैसे घर घर तक पहुंचाया जाए, आशा वर्कर्स के थ्रू इनको घर घर तक पहुंचाया जाए, लोगों में अवेयरनेस होना, हम दो हमारे दो, पंचायत सीरीज देखी होगी आप सभी ने, उसके अंदर में ऐसे स्कीम्स, ऐसे मॉडल्स के थ्रू ऐसे पहुंचाना सारी चीज़ें कि एक ही बच्चा, सारी चीज़ें। लेकिन यहाँ पर एक और आपको मैं एक एग्जाम्पल देने की कोशिश करता हूँ। आप सभी ने पारसी कम्युनिटी के बारे में सुना होगा। देखिए मैं आज आपको ये जो जनसंख्या वाला मैटर है बहुत होलिस्टिक वे में समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आपने पारसी वाला मैटर देखा होगा। अभी आपको पता है कि पारसी समुदाय के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्कीम चला रखी है कि उनकी जनसंख्या को कैसे बढ़ाया जाए, क्योंकि पारसी समुदाय के अंदर में ज्यादातर लोग पढ़ाई, बिजनेस, इन सब चीजों में, साइंस एडवांसमेंट, इन सब चीजों में लगे रहे, तो वहां पर शादियां नहीं हो रही। अब शादियां नहीं हो रही तो वहां पर बच्चे नहीं हो रहे, और उसके कारण में ये बहुत बड़ा एक क्वेश्चन मार्क लग गया है कि अगर ये चीजें ऐसी चलती नहीं तो भारत के अंदर में पारसी समुदाय बिल्कुल एकदम से खत्म होने की कगार पे आ सकता है, क्योंकि जनसंख्या ही नहीं है। इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वहां पर क्या किया है, इनिशिएटिव चलाए हैं। अब जैसे आपको पता होना चाहिए कि चीन भी इस चीज से गुजर रहा है कि उन्होंने एक गो में क्या किया, इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया कि भाई इतने से ज्यादा बच्चे नहीं होने चाहिए। अब वो चीज जैसी उन्होंने करी तो स्टॉप हो गया। अब उसके कारण में क्या है, वो गैप बनता जा रहा है, ओल्डर ओल्ड हो रहे हैं, यंग आ ही नहीं रहे, बीच में गैप बनता जा रहा है। तो ऐसा देश के अंदर में नहीं होना चाहिए, इंडिया के अंदर में ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आप कोई पॉलिसी फॉर्मुलेशन करते हैं तो वो ऐसा होना चाहिए कि आपका रिप्लेसमेंट लेवल को आप अचीव करके रखें। हमारे देश के लिए कहा जाता है कि 2.1 अगर फर्टिलिटी रेट है देश का तो ये आइडियल रिप्लेसमेंट रेट है। लेकिन अगर 2.1 से जाता है, जो कि अभी रिसेंटली एक सर्वे के अंदर में पाया गया कि रिसेंट टाइम के अंदर में हमारे कई सारे स्टेट्स के अंदर में कई सारी कम्युनिटीज ऐसी हैं जहां पर फर्टिलिटी रेट 2.1 से भी नीचे चला जाता है, तो ये क्या है, देश के लिए थोड़ी सी चिंताजनक बात हो जाती है, क्योंकि यंग पॉपुलेशन आपके पास में उतनी ज्यादा नहीं आएगी। पहला पॉइंट तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया। अब एक एस्पेक्ट हमेशा याद रखिएगा मेंस के पर्सपेक्टिव से, जैसा अभी किसी ने कमेंट भी किया, पॉवर्टी, पॉवर्टी के कारण पॉपुलेशन होती है या पॉपुलेशन के कारण में गरीबी आती है, ये एक साइकिल की तरह काम करता है। प्लीज इस फ्लो चार्ट को याद रखिएगा, आपके exam के अंदर बहुत ज्यादा ये क्या करेगा, हेल्प करेगा। जनसंख्या ज्यादा होने के कारण में संसाधन इतने अवेलेबल है नहीं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज में उतना ज्यादा अवेलेबल हो नहीं पाता, और उसके कारण में क्या है, गरीबी रहती है। और गरीबी होने के कारण में, इतना ज्यादा अवेयरनेस ना होने के कारण में, कॉन्ट्रासेप्टिव चीजों की आ, क्या नाम है आपके पास में अवेलेबिलिटी ना होने के कारण में यह भी एक समस्या रहती है कि गरीबी के कारण में यह देखा गया ट्रेंड। मैंने अभी कई बार आपको एग्जांपल दिया कि पढ़ रहे हैं, साइंटिफिक एडवांसमेंट में जा रहा है, सारी चीजें, वहां पे पॉपुलेशन कंट्रोल हो रही है। इसका मतलब ये चीज देखा गया, रेशियो जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर क्या है कि पॉवर्टी के कारण में पॉपुलेशन भी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। तो एक साइकिल है। तो आपको ये दोनों को ब्रेक करने के लिए, पॉपुलेशन जो बॉम्ब जिसको बोलते हैं, ब्रेक करने के लिए आपको दोनों हिस्सों में काम करना पड़ेगा। एक गरीबी यानी कि सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस को भी क्या करना पड़ेगा, इंप्रूव करने पड़ेगा। एक तरीका ये हो सकता है, और एक तरीका यहां पर पॉपुलेशन कंट्रोल करने का, डायरेक्ट आपको ये एक्शन लेकर आए। ठीक है, क्लियर है? तो प्लीज ये चीजें याद रखिएगा, मेंस में यही सब कुछ क्या करेंगे, आपको हेल्प करेंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये ये साइकिल है, पॉपुलेशन के कारण में पॉवर्टी और पॉवर्टी पॉवर्टी के कारण में पॉपुलेशन, ये साइकिल है। तो ये दोनों के दोनों प्लीज याद रखिएगा, exam के लिए बहुत बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है मेंस के लिए। आई थिंक ये बहुत डिटेल में हमने कवर कर लिया। तो अभी क्या हुआ, हाँ, जो हमारे मिनिस्टर हैं उन्होंने ये बोला, क्या मैं हेल्थ एंड फैमिली की जो मिनिस्टर हैं आपकी भारती प्रवीण पवार जी, उन्होंने ये बोला कि जो अगर देखा जाए हमारे यहाँ पर जो फर्टिलिटी रेट है, टोटल फर्टिलिटी रेट, वो 2.1 और लेस हम क्या कर चुके हैं, अचीव कर चुके हैं, यानी कि हम replacement level of fertility rate को हमने क्या किया, अचीव कर लिया है। ठीक है, क्लियर है। अब देखिए एक और चीज समझिए, इंडिया के अंदर में जब आप हमारे भारत को देखते हैं तो नीचे सदर्न स्टेट्स और नॉर्थ ईस्ट स्टेट ये बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। किसके अंदर में, हाँ, लिटरेसी, वो पॉवर्टी, लिटरेसी, सारी चीजें उसमें आ गई। हेल्थ केयर फैसिलिटी को एक्सेस मिलना, अगर पॉवर्टी है तो कई बार ये देखा गया कि लिटरेसी यानी कि पढ़ाई लिखाई ये सब चीजें भी उनको एक्सेस नहीं मिल पाता, सारी चीजें हैं, ठीक है। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि सदर्न साइड में क्या हुआ, बहुत अच्छा परफॉर्म किया जब हमने जनसंख्या, वो संजय गांधी वाला जो नसबंदी कानून वाला सारा का सारा चला था, नसबंदी मुहिम वगैरह, तो ये बहुत अच्छा परफॉर्म किया पॉपुलेशन कंट्रोल को नाइनटीन सेवेंटीज के अंदर में। नॉर्थ ईस्ट में अच्छा परफॉर्म कर रहा। सबसे गड़बड़ कहाँ हो रही है, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, यहाँ पर, यहाँ पर जैसे वेस्ट बंगाल, यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, जनसंख्या यानी कि पॉपुलेशन बहुत ज्यादा क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। अब इसी के कारण में आपको पॉलिटी का एक कॉन्सेप्ट भी पता होना चाहिए कि जब हम बात करते हैं सीट्स बढ़ाने की, किसके अंदर में, लोकसभा के अंदर में, वहां पर भी ये क्या होती है, क्वेश्चन आता है। यहां पर भी क्वेश्चन आता है। देखिए मैं आपको हर एस्पेक्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूं। वहां पर क्वेश्चन क्या आता है, वहां पर सबका क्वेश्चन क्या आता है, सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि क्या आपको ऐसा लगता है कि जो सदर्न स्टेट ने अच्छा परफॉर्म किया पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए, क्या उनको नुकसान हुआ? ये क्वेश्चन कई बार आता है। क्यों? क्योंकि आप ये देखेंगे 1971 की जनसंख्या के हिसाब से एक तरीके से ऑलमोस्ट, मतलब इक्वल नहीं कह सकते, लेकिन प्रोपोर्शनल में यूनिफॉर्म था जनसंख्या के मामले देखा जाए। लेकिन जब धीरे धीरे चीजें बढ़नी शुरू हुई, आगे की तरफ हम आना शुरू हुए, तो यहाँ पर परेशानी क्या होनी शुरू कि सदर्न स्टेट वो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन जो इधर नदर्न स्टेट्स हैं सारे के सारे, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, ये सारे के सारे, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, ये सब के सब यहाँ पर परफॉर्म अच्छा नहीं किया। तब ये कहा गया क्योंकि हमारे यहाँ पर सीट जो एलोकेट की जाती है किसके हिसाब से की जाती है, जनसंख्या के आधार पर की जाती है। तो उस समय पर कहा गया क्यों ना इन सीट्स को फ्रीज कर दिया जाए, क्योंकि सदर्न स्टेट्स बार बार ये आरोप लगाते हैं कि हम अच्छा कर रहे हैं और हमारे अच्छा करने के कारण में हमारे पास अगर जनसंख्या अच्छी ना हो तो सबसे बड़ी मतलब जनसंख्या नहीं है, हमने क्योंकि अच्छा परफॉर्म किया है और जनसंख्या के आधार पर आप सीट एलोकेट करोगे तो कैसे सही है। तो ये भी एक एंगल आपको पॉलिटी वाला एंगल भी आपको क्या करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। सीट्स जो है इसी के अकॉर्डिंग मिलती हैं, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। तो सारी चीजें इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, आपको मैंने बहुत डिटेल में उस एंगल को भी समझाने की कोशिश करी जिस तरीके से आपको क्या है, ठीक है, तो समझना चाहिए, ठीक है, ठीक है, क्लियर। तो टोटल फर्टिलिटी रेट क्या होता है, सिंपल सा मतलब क्या, एक वुमेन से इनके लाइफ टाइम के अंदर में कितने बच्चे, नंबर ऑफ चिल्ड्रन बॉर्न, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। तो 2.1 जिसको हम पर वुमेन अगर बोला जाए तो उसको हम रिप्लेसमेंट लेवल फर्टिलिटी रेट बोला जाता है। अगर लेस देन चले जाएं अगर हम, तो हम ये हो जाएगा कि generation is not producing enough children to replace itself, ठीक है। और इसके कारण में क्या होगा, हमारे यहाँ पर जो ओल्डर पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाएगी और जो यंगर पॉपुलेशन है वो कम होती जाएगी। क्लियर है? किसी को कोई डाउट इससे रिलेटेड?
हाँ, ये भी याद रखिएगा, फाइनेंस कमीशन भी <laughs> ठीक है, फाइनेंस कमीशन भी पॉपुलेशन को क्या करता है, ध्यान करता है जब क्या नाम है जो फंड रिसोर्सेज एलोकेट किए जाते हैं उस समय पर, ठीक है। तो ये भी ये चीज याद रखिएगा। और काफी समय से चल रहा था कि 1971 वाला इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि सेंसस काफी सारी चीजें हमारी 1971 पर ही रुकी हुई है, या 2011 वाला करना चाहिए। तो जो रिसेंट है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन, उसने 2011 वाले को क्या किया है, यूटिलाइज किया। आई थिंक मैंने अपने हिसाब से अपनी तरफ से पर्सनल लेवल पर बहुत तगड़े तरीके से ये कोशिश करी है कि आपको क्या किया जाए, यहाँ पर ये सारी चीजें समझा दी जाए। अगला आर्टिकल है आपके से रिलेटेड, फॉरेस्ट राइट एक्ट से रिलेटेड, जहां पर देश के अंदर में और बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जहां पर इसको अभी तक इंप्लीमेंट किया ही नहीं जा रहा है, ठीक है, जहां पर अभी तक इंप्लीमेंट किया ही नहीं जा रहा है, अभी चीजें नहीं इंप्लीमेंट हो रही है। वहां पर उड़ीसा एक ऐसा स्टेट है जहां पर फॉरेस्ट राइट एक्ट को ऑलमोस्ट कंप्लीटली अब क्या करने जा रहे हैं, बिल्कुल फुल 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 फ्लेज हम इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं। तो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है फॉरेस्ट राइट एक्ट एक्चुअली में है क्या। दरअसल दोस्तों, देश के अंदर में आजादी से पहले आपने कई सारी बार ये सुना होगा कि tribal movement, peasant movement, forest movement, जैसे अल्लूरी सीताराम जी का जो हमने उस दिन अभी पढ़ा, सब कुछ हमने पढ़ा। तो यानी कि हमें ये रियलाइज होता है कि बहुत सारे लोग, यानी कि हमारी मेजर जो जनसंख्या है वो जंगल, ट्राइबल, यही सब चीजें रह रहे। लेकिन जब अंग्रेज आए, अंग्रेजों ने ये चीज नोटिस करनी शुरू की कि यार मैं ये फॉरेस्ट जो है ये तो रिसोर्सेज का खजाना है। अब जब रिसोर्सेज का खजाना है तो क्या करना चाहिए, इनको हमें कंट्रोल करना चाहिए। तो उन्होंने कई सारे एक्ट लाने शुरू किए, फॉरेस्ट एक्ट, सारी सारी चीजें। अब जब वो लेकर आए तो उसके अंदर में सबसे बड़ी समस्या क्या होने लग गई कि वहां पर जो लोग रह रहे थे उनके उनके राइट से क्या किया जाए, हटा दिया गया, उनसे वंचित रखा गया। ये चीजें आजादी के बाद भी ऐसी चलती रही और आजादी के बाद में 1980 के अंदर में हम जब फॉरेस्ट पॉलिसी लेकर आते हैं तब हमें एक चीज पता चलती है कि फॉरेस्ट के साथ में जो लोग हैं वहां के, वो सिम्बायोटिक रिलेशन में रहते हैं। सिम्बायोटिक रिलेशन का मतलब क्या कि जो लोग हैं वो फॉरेस्ट को कुछ दे रहे हैं, वहां पर कंजर्व कर रहे हैं, प्रिजर्व कर रहे हैं, और साथ में ही फॉरेस्ट भी उनको काफी सारी चीजें दे रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। आपने फॉरेस्ट एक्ट पास किया और फॉरेस्ट एक्ट के तहत पास करते हैं आपने कहा कि भाई साहब फॉरेस्ट के अंदर में जो जो सामान उगाया जाता है उस पर सरकार का अधिकार है और कोई इसको नहीं लेके जाएगा। अब जो पिछले 50 साल, 100 साल, 150 साल, 200 साल से वहां पर रह रहे हैं, जिनकी जनसंख्या, जिनकी पूरी की पूरी पीढ़ियां, अब वो उसके अलावा कहां जाए? तो इन सब प्रॉब्लम्स को देखते हुए 2006 के अंदर में फॉरेस्ट राइट्स एक्ट करके नाम की एक चीज पास की गई, ठीक है, फॉरेस्ट राइट्स एक्ट। तो फॉरेस्ट राइट एक्ट के अंदर में यह कहा गया कि जैसे मान के चलिए उनको जो वहां पर रहने वाले लोग हैं उनको कई सारे राइट्स दिए गए। जैसे मान के चलिए कि आपको इतने एकड़ लैंड वहां पर आपकी एलोकेट कर दी जाएगी, यहां पर आपके चलिए मान के चलिए जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं उसके ऊपर में आपका अधिकार है, आप क्या कर सकते हैं, उसको बेच भी सकते हैं, अपने अंदर में यूटिलाइज भी कर सकते हैं। ये सारी चीजें की गई। तो प्लीज फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 ये याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए क्या है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, फॉरेस्ट राइट एक्ट, ठीक है। तो इसके अंदर में डिसीजन कौन लेता है? मान के चलिए कोई ये क्लेम करता है कि मैं, मेरे दादा परदादा यहाँ पर पिछले 75 साल से रह रहे हैं, तो इसका डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी, ये this is very important, forest right act के अंदर में डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी कौन है?
विलेज लेवल पर ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, प्लीज याद रखिएगा। तो ये देखिए फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है 2006 के अंदर में इनेक्ट किया गया, उसने रिकॉग्नाइज किया किसको, फॉरेस्ट ड्वेलिंग राइट्स किसके, ट्राइबल कम्युनिटीज के, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। जो क्या है, बहुत सारी नीड के कारण में क्या है, डिपेंडेंट है, रहना हो गया, अपना खाना पीना हो गया, सारी चीजें हो गई, और सोशो कल्चर के हिसाब से भी देखा जाए, उनके रिलीजन, उनकी सारी चीजों को फॉलो करना हो जाए, उस हिसाब से भी क्या करते हैं, उनको करते हैं, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। और इस एक्ट ने क्या किया, रिकॉग्नाइज किया कैसे कि दो लोग प्रकार के लोग यहां पर रहते हैं फॉरेस्ट लैंड के अंदर में, एक forest dwelling scheduled tribe, tribes रहती हैं, और एक कौन है, अदर ट्रेडिशनल फॉरेस्ट ड्वेलर्स। ये दो प्रकार के लोग जो फॉरेस्ट के अंदर में रहते हैं, जनरेशन से रह रहे होते हैं, उनको हमें क्या देना चाहिए, राइट्स देने चाहिए। अब इनको रिकॉग्नाइज कौन करेगा, डिसाइड कौन करेगा, कौन करेगा, ग्राम सभा करेगी। प्लीज ये याद करिएगा, ग्राम सभा लेवल पर क्या किया गया, अथॉरिटी प्रोवाइड की गई है, जहां पर इंडिविजुअल फॉरेस्ट राइट या कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट किसको प्रोवाइड करना है या नहीं करना, ये वहां पर डिसाइड किया जाता है, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है मेरे ख्याल में, प्लीज यह चीज याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है फॉरेस्ट राइट एक्ट, क्योंकि देखिए ये अभी इसलिए भी न्यूज में अभी आपको पता होगा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट से रिलेटेड अभी क्या किए गए हैं, प्रावधान को चेंज करने की जब बात की गई तब भी फॉरेस्ट राइट एक्ट न्यूज में था कि फॉरेस्ट राइट एक्ट, मान के चलिए किसी फॉरेस्ट को आपको क्या करना है, फॉरेस्ट की लैंड का इस्तेमाल करना है किसको, किसी प्राइवेट एंटिटी को। अब जब प्राइवेट एंटिटी फॉरेस्ट की लैंड को यूज करना चाहती है तो वहां से लोग भी डिस्प्लेस होंगे, और इसके साथ तहत में क्या होता है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत में उनके ऊपर प्रोविजन होता है कि वो क्या करेंगे, कंपनसेशन भी देंगे, दूसरी जगह से फॉरेस्ट लैंड लगा के, फॉरेस्ट लगा के वो भी क्या करेंगे, उनको ट्रांसफर करेंगे। बट प्रॉब्लम क्या है कि जब ये नए रेगुलेशंस लाए जा रहे हैं, नए रेगुलेशन जहां पर डिक्रिमिनलाइजेशन, याद करो एक्ट पढ़ाया मैंने, वहां की जब बात की जाती है तो फॉरेस्ट राइट एक्ट इसका जिक्र ही नहीं किया जाता जो वहां पर ड्वेलर्स रह रहे होते हैं, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है, चलिए अगला article, this is very important article, बहुत बहुत अच्छा आर्टिकल है और इन्होंने बहुत शानदार तरीके से लिंक किया कि कैसे चीजें चल रही हैं और कैसे चीजें सोशियो इकोनॉमिक सिचुएशन को कैसे वर्स्ट कर देती हैं, ये चीज समझिएगा। दरअसल दोस्तों अगर हम बात करें तो तीन तरीके की हम बात करते हैं जस्टिस की या राइट की बात करते हैं। एक पॉलिटिकल राइट की बात करते हैं, एक सोशल लेवल की राइट की बात करते हैं और एक इकोनॉमिकल राइट की बात करते हैं। तो अंबेडकर साहब ने कहा कि जब हम संविधान बना रहे हैं ये ये तो इंश्योर कर देगा कि पॉलिटिकल राइट है लोगों के पास में, लोगों के पास में रिप्रेजेंटेशन भी हो गया, सारी चीजें हो गई, सब कुछ हो गया, लेकिन हमें यह इंश्योर करना पड़ेगा कि सोशियो इकोनॉमिक राइट्स कैसे लोगों को मिले। सोशियो इकोनॉमिक जो इनइक्वालिटीज हैं, जैसे मान के चलिए कोई स्टेट, कोई रीजन बहुत ज्यादा पिछड़ा है इकोनॉमिक लेवल पर, सोशल लेवल पर, और दूसरी तरफ देखा जाए तो कोई सारे जो स्टेट्स हैं वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, इस डिस्पैरिटी को कैसे फिल किया जाए। तो यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर आता है फिस्कल फेडरलिज्म। प्लीज इस चीज को, कॉन्सेप्ट को याद करिएगा, फिस्कल फिस्कल फेडरलिज्म। जब भी हम फेडरलिज्म की बात करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ हमारा फेडरलिज्म सिर्फ और सिर्फ पावर की तरफ रहता है। किसकी तरफ? पावर शेयरिंग मॉडल को ही हम सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखते हैं। लेकिन हम ये चीज भूल जाते हैं कि एक मॉडल हमारे यहां पर ये भी है, किस चीज से रिलेटेड है? फाइनेंशियल फिस्कल फेडरलिज्म, जहां पर पैसे को कैसे शेयर किया जाए स्टेट्स एंड यूनियन के बीच में, उसकी बात की जाती है, स्टेट एंड यूनियन के बीच में। अगर ट्रेडिशनली देखा जाए दोस्तों तो भारत के अंदर में हर स्टेट के पास में अपना अधिकार था कि वो टैक्स लगा सकते हैं। अब टैक्स लगाने से होता क्या है, समझिए इस चीज को, बहुत अच्छा आर्टिकल का नोटेशन इसमें किया गया। अब जब टैक्स लगाया जाता है, टैक्स लगाने से जो रेवेन्यू आएगा सरकार के पास में, उस रेवेन्यू का मेजर हिस्सा अगर आप सर्वे करेंगे पूरे भारत के अंदर में, मेजर स्टेट्स का मेजर हिस्सा कहां पर जाता है? हेल्थ पर और एजुकेशन के ऊपर। हेल्थ और एजुकेशन के ऊपर, बिल्कुल सही बात है। लेकिन क्या होता है, अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे क्या आया, जीएसटी आया। अब जीएसटी आने के बाद में स्टेट्स ने क्या किया, अपनी टैक्सेशन पावर को क्या किया, डेवोल्यूट कर दिया, सेंटर ने भी कर दिया। और वहां पर क्या हुआ, हम धीरे धीरे किसकी तरफ में आ गए, जीएसटी की तरफ आए, जहां पर वन नेशन वन टैक्स की तरफ आए। यानी कि अब जो वहां से शेयर आएगा, इकट्ठा होगा, वो क्या होगा, इकट्ठा हो जाएगा और उसके बाद में उस पूल को क्या किया जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। लेकिन कोविड के टाइम पर यह कहा गया, ऐसा कहा गया कि हमारे पास में पूल थोड़ा सा कम हो रहा है और उस पूल के कारण में जो शेयर है किसके पास में, स्टेट्स को जो एलोकेट किया जा रहा है वो कम हो गया। अब अगर मान के चलिए स्टेट्स के पास में पैसा कम होगा, स्टेट के पास में पैसा कम मिलेगा, तो इसका मतलब क्या है, वो अपने हेल्थ केयर फैसिलिटीज और एजुकेशन फैसिलिटीज पे खर्चा कम करेंगे, एक्सपेंडिचर कम करेंगे। अब जब एक्सपेंडिचर कम करेंगे तो इसका डायरेक्टली मतलब क्या है कि सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस उन स्टेट्स के अंदर में क्या है, गड़बड़ होगी, गड़बड़ होगी सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन। काफी समय से कहा जा रहा है। इवन फाइनेंस कमीशन के बारे में यह कहा गया कि फाइनेंस कमीशन वैसे तो ये कहता है कि भाई साहब हम क्या करेंगे, देखिए भारत के अंदर में दो स्फीयर के अंदर में फाइनेंस मॉडल को देखा जाता है, एक प्लानिंग कमीशन, एक फाइनेंस कमीशन। अब प्लानिंग कमीशन तो खत्म हो गया, नीति आयोग बना दिया, अब नीति आयोग के पास में कोई भी पैसे वाली पावर नहीं है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन जब फाइनेंस कमीशन की बात करते हैं, फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ये कहता है कि भाई साहब एक चीज देखिए, मैंने क्या किया है, पहले क्या था, 32% था दोस्तों। 32% का मतलब क्या है, मैं कुछ समझाने की कोशिश करता हूं। फाइनेंस कमीशन का रोल ये होता है कि कितना पैसा, कितना शेयर, कितना परसेंट शेयर किसके पास जाएगा, यूनियन से सेंटर स्टेट्स के पास जाएगा, ये बताना। तो पहले यानी कि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन तक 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 कह रहा हूं, ये था कि 32% शेयर जाता था स्टेट्स को। फॉर एग्जांपल मान के चलिए ये रहा यूनियन, यूनियन के पास है हंड्रेड रुपी, तो हंड्रेड में से थर्टी टू रुपीज स्टेट्स को एलोकेट कर दिए जाते थे। फिर ये थर्टी टू रुपीज स्टेट्स के अंदर में कैसे डिवाइड होंगे, ये क्या है, फाइनेंस कमीशन इसको बताता था, बिल्कुल सही बात है। फिर आया, इसको क्या किया, फोर्टीन फाइनेंस कमीशन से पहले बता रहा हूं, तो फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ने बोला क्यों ना भाई इसको फोर्टी टू परसेंट कर दिया जाए, क्योंकि फोर्टी टू परसेंट अगर हम करेंगे तो स्टेट्स क्या होंगे, ऑटोनोमस हो जाएंगे, स्टेट्स के पास में पावर आ जाएगी फाइनेंशियल, बिल्कुल सही बात है। फिर फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन आया, फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने कहा कि यार ये फोर्टी टू परसेंट की जगह हमें क्या कर देना चाहिए, फोर्टी वन परसेंट कर देना। क्यों? क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर अब क्या है, यूनियन टेरिटरी स्टेट नहीं रहा है, और दो यूनियन टेरिटरी बन चुके हैं, लद्दाख और जम्मू, इसलिए अब इसको फोर्टी टू से फोर्टी वन कर देना चाहिए। यूपीएससी के मेंस के exam में ऑलरेडी क्वेश्चन यहां से आ चुका है, ठीक है। अब वो ये कह रहे हैं कि जो ये शेयर मिलता है फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन के द्वारा, ये सफिशिएंट नहीं है, पहली बात तो। और वो अपना टैक्सेशन जो पावर है उसको क्या कर चुके हैं, कम कर ही चुके हैं, सरकार स्टेट क्या है उसको सरेंडर कर ही चुके हैं। इसके कारण में वो फाइनेंशियल लेवल पर क्या है, ऑटोनोमस नहीं है। और फाइनेंशियल लेवल पर अगर ऑटोनोमस नहीं है तो परेशानी क्या है, स्टेट्स अपने लोगों के वेलफेयर के लिए काम नहीं कर पाएंगे। अब जब लोगों के लिए वेलफेयर के लिए काम नहीं कर पाएंगे तो प्रॉब्लम क्या है, तो क्या है, सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस लोगों की ठीक नहीं होगी। पहला पॉइंट तो इस चीज को आपने कनेक्शन यहां पे बिठा लिया होगा। दूसरा यह भी कहा गया, आपने अभी देखा होगा कि कॉर्पोरेट टैक्स क्या किया गया, कम किया गया। जैसे फॉर एग्जांपल एक बोला जाता है कि जब भारत के अंदर में एग्रीकल्चर की बात आई, एग्रीकल्चर अपने बूम पे था, तब ये कहा गया था कि कई बार ये कहा गया, सजेस्ट किया गया कि क्यों ना एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के ऊपर में भी क्या लगा, एग्रीकल्चर जो इनकम कमा रहे, करोड़ों में इनकम कमा रहे हैं, उनके ऊपर में भी क्या लगाया जाए, टैक्स लगाया जाए। लोगों ने विरोध करना शुरू किया और एग्रीकल्चर यानी कि फार्मर्स के ऊपर में कभी भी टैक्स नहीं लगा, ठीक है। अब क्या है, रिसेंट टाइम के अंदर में ये कहा गया कि कॉर्पोरेट के ऊपर में भी टैक्स क्या किया गया, कॉर्पोरेट के ऊपर में भी टैक्स क्या किया गया, कम किया गया। अब ये जो कॉर्पोरेट टैक्स कलेक्ट होता, ये जीएसटी का इंपॉर्टेंट हिस्सा होता, यानी कि इसको कम करने के कारण में आपने जीएसटी का इंपॉर्टेंट हिस्सा कम कर दिया। अब ये जीएसटी का अगर इंपॉर्टेंट हिस्सा कम हो गया तो यानी कि स्टेट्स के पास में जो शेयर जाना चाहिए था वो क्या हो गया, कम हो गया। लेकिन यहां पर एक और बात समझनी पड़ेगी, फाइनेंस कमीशन एक और चीज कहता है, जो सेंटर सेस लगाता है, सरचार्ज लगाता है, वो क्या है, डिविजिबल नहीं है, यानी कि वो सिर्फ किसके पास रहेगा, यूनियन के पास रहेगा। यानी कि यहां पर आप समझने की कोशिश करिए कि जो डिविजिबल वाला है, जो शेयर होना चाहिए जीएसटी के तहत में सारी चीजों के करने में, वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। और जो गवर्नमेंट के पास में जो सेस आ रहा है, सरचार्ज आ रहा है, जो नॉन डिविजिबल है, वो आप रिकॉर्ड लेवल में क्या हो रहा है, हाई हो रहा है। यानी कि यहां से चीजें क्या आ रही हैं, धीरे धीरे अगर हम फिस्कल पूरे के पूरे प्रोसेस को समझने की कोशिश करें और समराइज करें तो यहां पर क्या निकल कर आता है कि यूनियन यानी कि सेंटर जो है वो फिस्कल लेवल पर क्या हो रहा है, स्ट्रांग हो रहा है।
और स्टेट्स जो है वो फिस्कल लेवल पर क्या हो रहे हैं, वीक हो रहे हैं। अब जब स्टेट्स फिस्कल लेवल पर वीक होंगे तो वो ऑटोमेटिकली किस पे, यूनियन पे क्या करेंगे, डिपेंड करेंगे। अब जब वो यूनियन पे डिपेंड करते हैं तो कई सारे स्टेट क्या करते हैं, यूनियन से पैसा लेते हैं इंटरेस्ट पर। अब आपको जानकर हैरानी होगी कि कई सारे डिफरेंशियल स्टेट्स के ऊपर में, डिफरेंशियल रेट के ऊपर में क्या करता है यूनियन, पैसा देता है स्टेट्स को। तो यह भी कहा जाता है कि जो डिफरेंशिएशन है, जो डिफरेंशियल है इंटरेस्ट रेट के अंदर में, उसका यूटिलाइज, उसका यूज किया जाता है अपने सेंट्रलाइजिंग और पॉलिटिकल पावर्स को स्टेब्लिश करने के लिए, किसके द्वारा, यूनियन के द्वारा। यानी कि यहां से अब कॉन्सेप्ट क्या आ गया, centre and state relations, centre and states relation. एक बार क्वेश्चन आया कि भाई साहब क्या सेंटर स्ट्रांग नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि हमारा देश यूनियन है। एक चीज समझिए, फेडरेशन का मतलब क्या, एग्रीमेंट साइन होना। तो यूएस के अंदर में जो सारे के सारे हैं वहां पर क्या हुआ, फेडरेशन, सबने आए एक एग्रीमेंट साइन किया कि भाई साहब हम एक साथ आ रहे हैं, यूनाइटेड स्टेट्स बना रहे हैं, ठीक है। इंडिया के अंदर में यूनियन है, कोई एग्रीमेंट साइन नहीं हुआ। ये पॉलिटी के अंदर आपने कई बार पढ़ लिया होगा, इस पर हम डिबेट में नहीं जाएंगे। सही बात है, यहां तक आपको समझ में आ गया। लेकिन क्या है, क्या एक किसी ने पूछा, तमिलनाडु की सरकार के अंदर में किसी ने पूछा कि नो डाउट सेंटर स्ट्रांग होना चाहिए, इंडिया की सॉवरेनिटी की अगर बात आती है सेंटर स्ट्रांग होना चाहिए, इंडिया की इंटेग्रिटी की बात आती है तो सेंटर स्ट्रांग होना चाहिए, एंड इंडिया की सिक्योरिटी की बात आती है तो भी सेंटर स्ट्रांग होना चाहिए। बट मेजर क्वेश्चन यह है कि health care sphere, health field के अंदर में, एग्रीकल्चर फील्ड के अंदर में, एजुकेशन फील्ड के अंदर में सेंटर का क्या रोल, वहां पर ज्यादा पावर किसके पास में होनी चाहिए, स्टेट के पास में होनी चाहिए। स्टेट के पास में ऑटोनॉमस होना चाहिए। यही कहा गया कि 1935 के अंदर में जो एक्ट पास किया गया था उसके अंदर में ज्यादा पावर थी किसके पास में, स्टेट्स के पास में, रादर देन जो हमने नाइनटीन नाइनटीन फिफ्टी के अंदर में जो हमने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया उससे ज्यादा। तो यहां से मेजर क्वेश्चन आपके दिमाग के अंदर में क्या निकल कर आता है, सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा यह निकल कर आता है, सेंटर एंड स्टेट रिलेशन। सिर्फ और सिर्फ पावर डिस्ट्रीब्यूशन की ही हमें बात नहीं करनी चाहिए, हमें फाइनेंशियल लेवल पर भी बात करनी चाहिए। और दोस्तों इस चीज को समझना पड़ेगा हमें कि जितना ज्यादा फाइनेंशियल लेवल पर सेंट्रलाइजेशन होता रहेगा, जितना ज्यादा आप सेंटर की तरफ में टिल्ट होते रहेंगे, उतनी ज्यादा समस्या स्टेट्स में बढ़ती रहेगी। स्टेट अपने आप को फिस्कली कंसोलिडेट नहीं कर पाएंगे, और जब स्टेट फिस्कल लेवल पर ऑटोनॉमस नहीं होंगे, इंडिपेंडेंट नहीं होंगे, तो वो कहीं ना कहीं दोस्तों क्या करेंगे, यूनियन के ऊपर में डिपेंडेंट रहेंगे। और यहां से जो हमारा फेडरल फीचर है, जो हम फेडरलिज्म की बात करते हैं, वो टिल्ट हो जाएगा पूरी तरीके से किसकी तरफ में, सेंटर की तरफ में। आई थिंक मैंने बहुत डिटेल में आपको ये सारी की सारी चीज समझाई है, जो आप इस चीज को कनेक्ट करिएगा प्लीज। फेडरलिज्म का मतलब सिर्फ और सिर्फ पावर शेयरिंग नहीं। अभी आप रिसेंट टाइम में देखिए, क्या स्टेट्स के पास में वो ऑटोनॉमी है कि वो टैक्स लगा सके? नहीं है।
अगर वो टैक्स नहीं होगा उनके पास में, वो पावर नहीं होगी टैक्स कलेक्ट करने की, तो उससे सबसे बड़ी समस्या क्या है कि वो जो वेलफेयर के लिए, लोगों के वेलफेयर के लिए, अपने सिटीजन्स के लिए काम करने की कोशिश कर रहे हैं, वो नहीं कर पाएंगे। ठीक है, क्लियर है? तो इस चीज को हमें समझना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है, नहीं बिल्कुल सही बात है, दोनों तरफ में ये चीजें हैं, लेकिन अभी के लिए हमें इस चीज को समझना पड़ेगा कि जो मेजर स्टेट का जो खर्चा है, ये देखिए आप स्टेटमेंट देखिए, जो मेजर स्टेट के अंदर में जो खर्चा है अगर देखा जाए तो अभी स्टेट्स की जो फाइनेंस करने की अपने खर्चे की, समझिए इसको, अपने रेवेन्यू से अपने खर्चे को अगर वो कर सकते थे तो कब तक 69%, अगर 1955 के अंदर में देखा जाए तो अपने ही रेवेन्यू कमाया, अपने से ही खर्चा कर लिया, कितना 69% तक कर लेते थे। अब कैपेसिटी कितनी डिक्रीज हो गई, 38% हो गई है। और अगर देखा जाए एक्सपेंडिचर लगातार बढ़ता जा रहा है लेकिन रेवेन्यू धीरे धीरे कम हो रहा है। और अगर भारत के अंदर में देखा जाए जितने भी स्टेट हैं वहां पर जो ज्यादातर पैसा खर्च होता है किस पे, एजुकेशन पर 85%, 82% हेल्थ के अंदर में। एक और चीज हमें समझनी पड़ेगी, ये एक और बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट यहां पर लिंक करिए, सेंट्रलाइजेशन ऑफ स्कीम्स। ये बहुत मेजर क्वेश्चन उठाया जाता है कि स्कीम्स को इंप्लीमेंट करना, स्कीम्स को आइडेंटिफाई करना, ये स्टेट्स के पास भी पावर होनी चाहिए। बट ज्यादातर समय पर अगर हम देखें इस समय पर तो ज्यादा फोकस किस पे रहता है, centralisation of scheme, one size fit for all, scheme centre से डिसाइड होगी, स्टेट्स को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। बट स्टेट्स को उसके अंदर फंड भी देना पड़ता है, अपना शेयर भी देना पड़ता है। समझिए इस चीज को, ये चीज कनेक्ट करने की कोशिश करिए। तो इस आर्टिकल में इन शॉर्ट लास्ट में वो यही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि धीरे धीरे इनइक्वालिटी को इंक्रीज करेगा, स्टेट्स के बीच में जो इनइक्वालिटीज है उनको भी इंक्रीज करेगा, और विद इन स्टेट जो लोगों के बीच में इनइक्वालिटी उसको भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। यहां पर देखिए क्या बोला, जो पॉलिटिकल सेंट्रलाइजेशन है उसने क्या किया है, इनइक्वालिटी को और बढ़ा दिया है। अगर वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट को देखा जाए तो इंडिया के अंदर में देखा जाए, अगर इंडिया के अंदर तो ratio of private wealth to national income increase from 290% in 1980। समझ रहे हैं, क्लियर है? तो इस चीज को कनेक्ट कर रहे हैं आप सभी के सही मेरे ख्याल में, क्लियर है? क्लियर, यहां से समझ गए, फिस्कल कंसोलिडेशन। ठीक है, आई थिंक बहुत डिटेल में इस आर्टिकल को हमने कवर कर लिया। अब मूव करते हैं अगले आर्टिकल की तरफ में। ऑलरेडी बहुत डिटेल में ये चीज आपको मैं पढ़ा चुका हूं कल, अगर किसी ने इस आर्टिकल को नहीं देखा है तो कल वाले सेशन पे जाके देख लो। West Asia, West Asia, West Asia यानी कि आपको अगर मैं मैप पर दिखाने की कोशिश करूं, ये वाला रीजन, यहां पर अभी बाइडन साहब गए थे, ठीक है, बाइडन साहब गए थे, तो वहां पर यह कहा जा रहा है कि वेस्ट एशिया ने एक तरीके से अपने हिसाब से डिसाइड कर लिया है कि अब वो यूएस के साथ में नहीं है, यूएस के अलावा अपने हिसाब से सारी चीजें कर रहे हैं। जैसे गल्फ कंट्रीज ने क्या किया, एक तरीके से आइडेंटिफाई कर लिया किसको, इसराइल को आइडेंटिफाई कर लिया है कि हाँ ये गल्फ कंट्रीज यानी कि वेस्ट एशिया का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, इसके साथ में हमें कोलैबोरेट करना पड़ेगा। वो बातचीत अलग, बात अलग है कि कोलैबोरेट कैसे किया जाएगा। टर्की, इजिप्ट, यूएई आपस में कोलैबोरेट करने की कोशिश कर रहे हैं, सऊदी अरेबिया आपस में अलग कोलैबोरेट करने की कोशिश कर रहे हैं। यानी कि इस रीजन के अंदर में जितनी भी कंट्रीज हैं वो अपने आप को ये चाह रहे हैं कि ये रीजन अपने आप में क्या रहे, सिक्योर रहे। यानी कि जो यूएसए के ऊपर में, जो यूएसए के ऊपर में जो हमेशा एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी हुआ करती थी, जिसको यूएसए हमेशा कहता था कि मेरी एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस रीजन का सिक्योरिटी प्रोवाइडर, उससे क्या किया जा रहा है, एक तरीके से हटाया जा रहा है, ठीक है। और हर कंट्री के क्या है, यूएस के साथ भी बहुत अच्छे, ओ, रशिया के साथ भी बहुत अच्छे संबंध है और चाइना के साथ भी बहुत अच्छे संबंध है। अगर आप एग्जाम्पल लेंगे, मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं कि यूएस ने क्या कर रखा है, ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगा रखे हैं ईरान के ऊपर में, लेकिन सऊदी अरेबिया हो, चाहे यूएई हो, चाहे टर्की हो, सबके धीरे धीरे संबंध हर कोई अपने स्टैब्लिश करना चाह रहा है ईरान के साथ। वो ये कह रहे हैं कि ईरान हो, टर्की हो, इसराइल हो, ये सब कुछ मिलाकर सऊदी अरेबिया हो, यूएई हो, ये सब कुछ क्या है, ये रीजन एक है। हो सकता है यहां पर आपस में डिस्प्यूट रहेंगे, बट हमें इस रीजन के अंदर में क्या करना पड़ेगा, अपने आप को स्टेब्लिश करना पड़ेगा, अपनी प्रॉब्लम्स को हमें खुद ही क्या करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कई बार कि बाइडन साहब यहां पर क्यों गए। बाइडन साहब यहां पर इसलिए गए क्योंकि ऑयल के प्राइसेस, गैस के प्राइसेस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो रहे हैं रशिया के ऊपर सैंक्शन लगाने का। तो वो इसलिए गए क्योंकि वो ये इंश्योर कर पाए कि यहाँ पर जो ऑयल के प्राइसेस हैं वो क्या हो, इन, मतलब ऑयल क्या हो उसका प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाए, गैसेस का प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाए, जिसके कारण में ऑयल के प्राइसेस क्या हो जाए, ऑटोमेटिकली कम हो जाए। बट इसके ऊपर में जो गल्फ काउंसिल है उन्होंने कोई डिसीजन नहीं लिया, कोई अनाउंसमेंट नहीं करी कि कितना प्रोडक्शन वो इंक्रीज करने वाले, कितना प्रोडक्शन वो डिक्रीज करने वाले हैं। यानी कि यहाँ से इन शॉर्ट हमें लास्ट में ये चीज़ पता चलती है कि वेस्ट की वेस्ट एशिया जो है वो अपने आप में अपने आप को अलग आइडेंटिफाई करने लग गया है और धीरे धीरे क्या होगा, वो अपने आप में अपने अपने आप को अलग से स्टैब्लिश करेगा। उसके पीछे ऑलरेडी आपको कई सारे रीजंस मैं बता चुका हूँ। पहले क्या रहा, यहाँ पर हर कंट्री के अलग अलग अपने अपने क्या रहे, डिस्प्यूट रहे। बट रिसेंट टाइम में देखा जा रहा है कि हर कंट्री एक दूसरे के साथ में अब क्या कोलैबोरेट करने की चांसेस कर रही है, यानी कि उस रीजन के अंदर में स्टेबिलिटी और पीस को स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं। ऑलरेडी ये डिस्कस कर चुका हूं मैं कल आपके साथ, ठीक। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी की मीटिंग में गए थे, यहां पर बात भी कर रहे थे। तो ये क्या है, एग्रीमेंट 1981 में साइन हुआ, किसके बीच में, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia और यूएई के बीच में, जहां पर special relation, geographical proximity, similar political system, Islamic belief, इन सब के कारण में एक साथ कोलेबरेट करना चाहिए। इसका सेक्रेटरीट कहां पर है, रियाद के अंदर में, सऊदी अरेबिया के अंदर में, ठीक है। ये देख लीजिए, इसके अंदर में ये नहीं आता, यमन नहीं आता, <coughs> सॉरी, इसके अंदर में यमन नहीं आता, प्लीज इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है, प्लीज है। तो प्लीज ऑलरेडी इस चीज को हम डिस्कस कर चुके हैं। वेस्ट एशिया, वेस्ट एशिया के अंदर बहुत सारे पिलर हैं, Saudi Arabia, Iran, UAE, Israel, Iraq, ठीक है, इधर चले जाओगे इजिप्ट, टर्की, ये सब के सब। तो ये सब के सब आप खुद सोचिए, ये सब के सब क्या कर रहे हैं, एक तरीके से अपने खुद के क्या कर रहे हैं, एस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं अपने आप को खुद को। ठीक है, क्लियर है? क्लियर? प्लीज याद रखिएगा, सारी की सारी चीजें ऑलरेडी बता चुका हूं कि सऊदी अरेबिया के साथ में दरअसल क्या है, ये रीजन जो आर्म्स है वो कहां से खरीदता है, यूएसए से खरीदता है। और यूएसए कहता है कि मैं इस पूरे रीजन का क्या हूं, सिक्योरिटी प्रोवाइडर हूं। बट अभी ये रीजन क्या है, अपने आप को अलग से देखने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गए? चलिए अगला आर्टिकल बहुत अच्छा आर्टिकल है। दरअसल हमारे देश के अंदर में एक डीपीएसपी नाम की एक चीज है हमारे संविधान के अंदर में, ठीक है, और संविधान के अंदर में आर्टिकल 47, डीपीएसपी का 47 ये कहता है कि लिकर को कैसे, लिकर हो गया या टॉक्सिकेंट जो भी सारी चीज़ें होती हैं उनको कैसे कम किया जाए, उनको कैसे बैन किया जाए। और गांधी जी शराबबंदी के फेवर में ही थे, तो गुजरात के अंदर में क्या किया गया, शराब बंद कर दिया गया। अभी रिसेंटली क्या हुआ, नकली शराब बनाते हुए लोगों ने क्या किया, नकली शराब पी, और उसके कारण में क्या हुआ, 40 लोगों की जान चलेगी। कहां पर, बोटाद डिस्ट्रिक्ट है गुजरात के अंदर में। यहां से मेजर क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए एक चीज निकल कर आती है कि क्या वो कंप्लीट बैन या कंप्लीट प्रोहिबिशन वो सही है या नहीं। यह क्वेश्चन काफी समय से पूछा जाता है, क्योंकि ये कई बार ये ट्रेंड में आया कि कंप्लीट बैन, कंप्लीट प्रोहिबिशन हमेशा क्या होता है, नुकसानदायक होता है कई लेवल पर। क्योंकि ये देखा गया जब ज्यादातर कंप्लीट, अब आप खुद सोचिए इतने बड़े लेवल पर अगर शराब, नकली शराब बनाई जा रही है तो ऑब्वियस सी बात है वो पॉलिटिकल सिस्टम और पुलिस उनकी नजर में तो रहेगा, बिल्कुल रहेगा, ऑब्वियस सी बात है, बिल्कुल रहेगा। लेकिन फिर भी अगर वो हो रही है, इलीगल वे में उसका ट्रेड हो रहा है, कोई क्वालिटी चेक, कोई नॉर्म्स नहीं है, कोई सेफ्टी नॉर्म नहीं है, तो आप सोचिए कितना बड़ा वो क्या है, खतरा पैदा कर रहे हैं। पहली बात तो ये क्या है, जितना ज्यादा आप किसी चीज को प्रोहिबिट करेंगे, जितना ज्यादा आप किसी को कंप्लीट बैन करेंगे, उसके इलीगल वे में होने के ज्यादा क्या है, चांसेस बढ़ जाते हैं। पहली बात तो ये समझिए। दूसरी चीज, अगर गवर्नमेंट, क्योंकि देखिए वो बिक तो अभी भी रहा है, बंद तो अभी भी रहा है, लेकिन गवर्नमेंट ने उसको रिकॉग्नाइज नहीं कर रखा, कंप्लीट बैन कर रखा है, प्रोहिबिट कर रखा है, उसके कारण में इशू क्या हो रहा है, इशू ये हो रहा है कि गवर्नमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा जो रेवेन्यू का है उसको भी क्या कर रही है, मिस कर रही है। गवर्नमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा जिसको हम बोलते हैं टैक्स लेना, मान के चलिए लैंड का रेंट लेना, ये सारी चीजें सेल के ऊपर में जो टैक्स होता है ये सब कलेक्ट करना, इसको भी क्या कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं। और ये चीज होने के कारण में जो चीजें प्रैक्टिसेस चल रही हैं वहां पर आप क्या है, कोई क्वालिटी, कोई सेफ्टी इनको इंश्योर नहीं कर पा रहे हैं। ये चीज समझने की कोशिश करिए। तो इसलिए कई बार ये सजेशन दिया जाता है कि कभी भी किसी भी चीज का सॉल्यूशन प्रोहिबिशन नहीं होता है, रादर देन प्रोहिबिशन आप उसको रेगुलेट करिए।
आप उसको कंट्रोल करिए, क्योंकि लिकर बिहेवियरल चेंज की बात है। अब उसके ऊपर में हजार गुना टैक्स लगा लो, जो पीता है ना वो कहेगा करोड़ों रुपए अपने घर। ये कहानी आपने क्यों सुनी कि करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी राजा से रंक, वो क्या नाम है अपनी प्रॉपर्टी को दान में दे देना, वो दान कह रहा हूं, क्या नाम है जुए में हार जाना, कितने कितने बीघा जमीन लोग बेच देते हैं सिर्फ पीने के लिए। तो वो आप कितना मर्जी टैक्स लगा लो, वो होगा। तो यहां पर अल्टीमेटली सॉल्यूशन ये कहा जाता है कि आपको क्या करना चाहिए, उसको प्रोहिबिट करने की बजाय हमेशा रेगुलेट करना चाहिए, रेगुलेट करना चाहिए। और यही इस आर्टिकल में डिस्कस किया गया, इसमें यही कहा गया है कि क्या अभी ये हमें सीरियस डिस्कशन नहीं करना चाहिए इसके ऊपर में, क्या ये सही समय नहीं है, सीरियस डिस्कशन इसके ऊपर में नहीं होना चाहिए कि India needs a more honest discussion on the risk and benefit of prohibition. कि प्रोहिबिशन से हमें क्या है, प्रोहिबिशन से हमें आ, क्या नाम है बेनिफिट है या रिस्क ज्यादा है। क्योंकि अगर हम प्रोहिबिट कर रहे हैं तो ये चीज समझिए, आपने बैन लगा दिया, अब पूरे अब मीडिया में देख लो, सिनेमा में देख लो, हमेशा ये होता है अरे वो ड्राई स्टेट नाम का है। गुजरात के बारे में ये तो कहा है ड्राई स्टेट नाम का है, सब चीजें चलती हैं वहां पर, सब चीजें चलती हैं। तो यानी कि सबको पता, पूरा सिस्टम स्टेब्लिश्ड है इलीगल तरीके से। बिहार के अंदर में भी इलीगल तरीके से सिस्टम काम कर रहा है, लेकिन आप जब उसको रिकॉग्नाइज कर पा रहे हो, आप उसको रेगुलेट नहीं कर पा रहे हो, आप उसके खिलाफ में कोई एक्शन नहीं ले पा रहे हो। तो यहां से क्या हो रहा है, यानी कि यहां से हेल्थ के जो कॉन्सिक्वेंसेज है वो और ज्यादा क्या हो सकते हैं, बढ़ने के चांसेस रहते हैं। और आपने इसलिए देखा होगा कि जहां पर शराब बंद है वहां पर इलीगल तरीके से शराब बनाई जाती है और बेची जाती है, उसके कारण बहुत सारे लोगों की, आप बिहार का एग्जाम्पल ले लो और गुजरात के कितने एग्जाम्पल्स आ चुके हैं जहां पर कितने सारे लोगों की डेथ हुई है। अब 40 लोग, ये कम है क्या? जब पॉलिटिकल सिस्टम इस पे बात करने की बात करता है, ठीक है, जब इस पे बात करते हैं करते हैं तो वो इस पे कभी भी क्लियर ऑनेस्ट डिस्कशन करेंगे नहीं। अभी भी चल रहा है, इस आर्टिकल में भी आम आदमी पार्टी, बीजेपी, कांग्रेस, ये सब चीजें लिखी हुई हैं, लेकिन उनको हमें डिस्कस नहीं करना। लेकिन 40 लोगों की डेथ हुई है, उसके लिए किसकी अकाउंटेबिलिटी? वो सिस्टम, वो पुलिस, वो एनफोर्समेंट कहां है? सिर्फ कागजों पर किसी को अनाउंस कर देना कि बंद है, बैन है, बंद है, और उसका इंप्लीमेंटेशन अगर हो नहीं तो कितनी बड़ी चिंताजनक बात है। ठीक है, चलें, ये आर्टिकल प्लीज याद रखिएगा हेपेटाइटिस से रिलेटेड है। इसमें इन्होंने कहा है कि हेपेटाइटिस 28 जुलाई को, यानी कि आज का जो दिन है उसको हम वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे के रूप में मनाते हैं। प्लीज याद रखिएगा, इसको नोट कर लीजिए कहीं पर भी। तो हेपेटाइटिस डे के रूप में मनाते हैं। इन्होंने कहा कि सही समय आ चुका है कि आपको हेपेटाइटिस को कंट्रोल करने के ऊपर में क्या करना चाहिए, बात करनी चाहिए। उसके पीछे कई सारे कारण हैं। सबसे पहली बात तो मोर्टेलिटी रेट हेपेटाइटिस का बहुत हाई है, पहली बात तो ये। और मोर्टेलिटी रेट हाई होने के कारण में ये पता चलता है कि लोगों की डेथ बहुत ज़्यादा चांसेस डेथ होती है। प्लस में एक और चीज़ समझने की कोशिश करें, इन्होंने एक और चीज़ यहाँ पर ऐड करी है कि ऐसा नहीं है कि हेपेटाइटिस को कंट्रोल नहीं किया जा सकता, हेपेटाइटिस को अभी भी कंट्रोल किया जा सकता है।
क्योर किया जा सकता है। और हेपेटाइटिस की वैक्सीन भी हमारे पास में, मतलब एक टाइप की वैक्सीन हमारे पास में क्या है, अवेलेबल है। तो इस कारण से बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप सभी के सभी हेपेटाइटिस के ऊपर में फोकस करें, वर्ल्ड हेपेटाइटिस के ऊपर में फोकस करें। हेपेटाइटिस होता क्या है, लीवर में सूजन आ जाना। कई बार वो क्या होता है, सिर्फ थोड़े टाइम के लिए सूजन आती है और कई टाइम क्या होता है वो लगातार छः छः महीने क्रॉनिक हो जाता है। अब ये कई कारणों से होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप ये समझिए कि छोटा सा एग्जांपल ले लीजिए कि आपके आ, क्या बोल रहा था मैं, हेपेटाइटिस के कारण में, जैसे फूड, पानी, health care facility, accessibility, sanitization कैसा है, वहां पर लिविंग एनवायरनमेंट कैसा है, ये सब चीजें भी क्या करती हैं, हेपेटाइटिस को क्या करती हैं, डिराइव करती हैं कि हेपेटाइटिस होगा या नहीं होगा। तो प्लीज याद रखिएगा। तो इन शॉर्ट इस आर्टिकल के अंदर में यही कहा गया कि वर्ल्ड को बहुत सीरियसली लेना चाहिए हेपेटाइटिस को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि रीजन आपको मैंने बता दिया क्योंकि मोर्टेलिटी बहुत ज्यादा आई है, हेपेटाइटिस को कंट्रोल किया जा सकता है। और तीसरा क्या है, वैक्सीन से क्योरेबल, मतलब क्या नाम है, वैक्सीन से हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर फिर भी हम नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि हम रिलक्टेंट है, हम ज्यादा इसके ऊपर में ध्यान नहीं दे रहे, पहली बात। दूसरी चीज एक और कहा कि आप पूरा का पूरा वर्ल्ड कोशिश कर रहा है कि 2030 तक हम क्या करेंगे, अपने यहां से हेपेटाइटिस को कंट्रोल कर लेंगे, एलिमिनेट कर देंगे, रेडिकेट कर देंगे। उस चीज को अगर अचीव करना है तो आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। तो हेपेटाइटिस को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं, अफोर्डेबल, अवेलेबल और एक्सेसिबल हमें क्या करना चाहिए, ट्रीटमेंट प्रोवाइड कराना चाहिए हेपेटाइटिस के लिए। प्लीज याद रखिएगा, हेपेटाइटिस केयर को हमें अवेलेबल, अफोर्डेबल और एक्सेसिबल बनाना पड़ेगा, पहला पॉइंट। और हेपेटाइटिस को वर्ल्ड के अंदर में क्या करना है, कंप्लीटली हमें एलिमिनेट अगर करना है, ग्लोबल लेवल का जो टारगेट है किसका, 2030 का, उसमें बहुत एग्रेसिवली हमें क्या करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। इसके पीछे सबसे पहली बात तो एक और चीज याद रखिएगा, पहली ऐसी कम्युनिकेबल यानी कह लीजिए या फिर ओनली कम्युनिकेबल डिसीज है जहां पर मॉर्टेलिटी रेट हमेशा अभी भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ये सबसे बड़ा रीजन है कि आपको हेपेटाइटिस को कंट्रोल करने के लिए काम करना चाहिए। ये प्रिवेंटेबल है। अगर मान के चलिए क्लीन फूड आप देते हैं, गुड पर्सनल हाइजीन मेंटेन करते हैं, आप सेफ वाटर देते हैं, सैनिटाइजेशन देते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, हेपेटाइटिस ए और ई से क्या कर सकते हैं, लोगों को बचा सकते हैं। यानी कि हेपेटाइटिस से कंट्रोल किया जा सकता है। ठीक है, इन शॉर्ट आपको ये समझ में आ जाना चाहिए, इन शॉर्ट आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि हेपेटाइटिस एक ऐसी बीमारी है जिसको क्या किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है। और वर्ल्ड को इस पर क्या करना चाहिए, फोकस करना चाहिए, क्योंकि वर्ल्ड का टारगेट यह है कि 2030 तक हमें क्या करना है, इसे एलिमिनेट करना है। और इसको, इसके पीछे रीजन क्या कि इसके अंदर में जो मोर्टेलिटी रेट है वो लगातार क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। यानी कि हेपेटाइटिस के केसेस इंक्रीज हो रहे हैं। अब यानी कि हेपेटाइटिस के केसेस इंक्रीज हो रहे हैं, यानी कि फूड, हाइजीन, वाटर, इनके अंदर में भी क्या है, जो बेसिक नेसेसरी चीजें हैं उनके अंदर भी समस्या आ रही है। इसीलिए आपको पता होगा जब हर घर नल से जल वाला जो बात की जाती है, अभी कहा जाता है कि हेपेटाइटिस जैसी बीमारी को कंट्रोल, हैजा, हेपेटाइटिस जैसी बीमारियों को कंट्रोल करने के अंदर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा ये। ठीक है, क्लियर है।
ठीक है, तो ये हेपेटाइटिस से रिलेटेड प्लीज याद रखिएगा। इन्फ्लेमेशन ऑफ लिवर, लिवर को की सूजन आ जाना, उसको बोलते हैं हेपेटाइटिस, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। कई सारे एक्यूट होते हैं, कोई क्रॉनिक होते हैं। एक्यूट का मतलब क्या है, सिर्फ जॉन्डिस, फीवर, वॉमिटिंग, इन सब के कारण से क्या हो जाता हो जाता है। और क्रॉनिक होता है जो लगातार लगा रहता है, जो छह महीने से ज्यादा हो जाए, ठीक है, क्लियर है, याद रखिएगा। और हेपेटाइटिस कई प्रकार के होते हैं, A B C D E, ये देख लीजिए हेपेटाइटिस की इमेज भी है, ये शेयर भी कर दूंगा, ठीक है। अब ये समझिए A B C D E के अंदर में ए और ई, ए और ई, इसके लिए किसी ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होती, ये अपने आप में क्या होता है, ठीक हो जाता है, क्योर अपने आप में हो जाएगा, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। दो एक या दो महीने लगते हैं इसके अंदर में, और ये फूड और वाटर कंटेमिनेशन से होता है। अब आप खुद सोचिए, भारत के अंदर में ज्यादातर पानी कंटेमिनेटेड वाटर है, अभी नीति आयोग की रिपोर्ट आई, तो हेपेटाइटिस होने के कितने ज्यादा चांसेस हैं, यहां पर समझिए। दूसरा यहां पर समझिए कि बी और सी, ये क्या होता है, ब्लड और जो बॉडीली जो फ्लूइड्स होते हैं, जैसे थूक हो गया, सारी चीजें होगी, उनसे निकलता है। तो इसके लिए क्या चाहिए हमें, इसके लिए ट्रीटमेंट चाहिए होती है, ठीक है। इसके अंदर में लीवर कैंसर तक हो सकता है अगर लगातार किसी को होता है, इसके लिए ट्रीटमेंट चाहिए होता है। और हेपेटाइटिस डी, ये उन्हीं लोगों को होता है जिनको हेपेटाइटिस बी ऑलरेडी हो चुका होता है, ठीक है, क्लियर है। और ए और बी के लिए वैक्सीनेशन अवेलेबल है। अब आपको एक और चीज पता नहीं चलनी चाहिए कि हेपेटाइटिस के अंदर में जब हम बात करते हैं किस चीज की, इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम इंडिया के अंदर में, तो हेपेटाइटिस से रिलेटेड भी क्या है, वैक्सीन अवेलेबल है, मिशन इंद्रधनुष, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है मेरे दोस्तों। चलें अगला article, centre to amend the warehousing act क्या है? वैसे तो फार्म्स बिल खत्म हो चुका है तो इसलिए उसकी बात हम करेंगे नहीं, लेकिन एक चीज समझिए कि वेयर हाउस क्या होता है। वेयर हाउस क्या होता है? वेयर हाउस वो होता है जैसा जहां पर स्टोरेज किया जाता है, ठीक है। अब अगर फार्म से रिलेटेड देखें तो फार्म्स के जितने भी प्रोडक्ट हैं, फार्म्स के जितने भी ग्रेन्स हैं, या कोई भी चीज़ अगर है, तो जैसे मान के चलिए फार्म से रिलेटेड नहीं, अगर आप मान के चलो मछली पालन, तो मछली के अंदर पालन, मछली को स्टोर करने के लिए अगर कोई चीज़ बनाई जाए वो भी वेयर हाउस ही है। तो भारत के अंदर वेयर हाउस से रिलेटेड एक्ट पास किया गया था। अब रिसेंटली कहा जा रहा है कि वेयर हाउसिंग एक्ट के अंदर में अमेंडमेंट करने की बात की जा रही है, जिसमें कहा जा रहा है कि जो वेयर हाउसिंग जो अथॉरिटी है उसके पास में हर वेयर हाउस को क्या करना पड़ेगा, रजिस्टर करना पड़ेगा। यानी कि पहले मान के चलिए आपने स्टोरेज खोल दिया तो आपके पास में ऑप्शनल रहता था कि जो अथॉरिटी है उसके पास आप रजिस्टर करें या ना करें, लेकिन अब कहा जा रहा है कि इसको अमेंड किया जाएगा, अभी अमेंड नहीं किया गया, अमेंड किया जाएगा, जिसके अंदर में क्या किया जाएगा, यहां पर क्या किया जाएगा, इसको स्टोरेज वाली जो कैपेसिटी है उसको क्या करना पड़ेगा, मैंडेटरी लिंक करना पड़ेगा। अब किसान जो है, किसान जो मोर्चा है वो आरोप लगा रहा है कि भाई ये तो जो बिल वापस लिया है वही काम कर रहे हैं। मैं देखिए इन शॉर्ट तीनों के तीनों बिल को समझाने की कोशिश कर देता हूं, वैसे तो मेरी इच्छा नहीं थी इसको। तीन बिल थे, तीनों को मैं अलग अलग भाषा में बोलता हूं। एक बोलता हूं मैं जिसको हम बोलते हैं क्या, एपीएमसी वाला बिल, जिसको मैं कई बार प्राइवेट मंडी बिल बोलता हूं, ठीक है। और एक था क्या था, ये वाला स्टोरेज वाला बिल, ठीक है, एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट। और तीसरा था क्या आपके, जहां पर हम कॉन्ट्रैक्ट वाला बिल बोलते हैं, ठीक है। तो उसके अंदर में जो स्टोरेज वाला था, उसके अंदर में जो गवर्नमेंट ये बिल लाई थी, उसके अंदर में उन्होंने बोला कि कई बार पहले क्या होता था, स्टॉकिंग, यानी कि किसी चीज को स्टॉक करके रखना, उसके ऊपर में लिमिट होती थी। गवर्नमेंट ने बोला कि यार आप खुद सोचो, प्राइवेट प्लेयर क्यों आएंगे, वेयर हाउस क्यों ओपन करेंगे जब हम स्टॉक करने के ऊपर में लिमिट लगाकर रख देंगे। तो उन्होंने इस बिल के तहत में कहा था कि जो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट है उसके अंदर में हम अमेंडमेंट कर देते हैं और जो क्या है, जो लिमिट है ना उसको हम हटा देते हैं, लिमिट को हटा देते हैं, स्टोर करने की लिमिट को हटा देते हैं। इसका बहुत ज्यादा विरोध हुआ। ये कहा गया अगर आप लिमिट को हटा दोगे तो इससे क्या होगा, मार्केट के अंदर में प्राइस को क्या किया जा सकता है, डिस्टेबलाइज किया जा सकता है। आप में से कई सारे लोग बोलेंगे कैसे भाई साहब, जैसे किया जा सकता है। मान के चलिए आज रेट है सौ रुपए और प्राइवेट एंटिटीज ने बोला कि भाई साहब सौ रुपए का रेट है, आन दो, यानी कि 2022 में उन्होंने 1000 टन खरीद के रख लिया। बिल्कुल सही बात है। अब जैसे उन्होंने खरीद के रख लिया, अब वो उसके बाद में क्या हुआ, अगले साल यानी कि 2023 के अंदर में प्राइवेट एंटिटीज ये कहेंगी भाई साहब हमारे पास में तो ऑलरेडी हजार टन रखा हुआ है, आपको अगर बेचना है तो बेचो वरना रहने दो। कितने में खरीदोगे जी, हम तो पचास रुपए में खरीदेंगे जी। तो यानी कि क्या होगा, अगर कोई स्टॉक करने की लिमिट नहीं है, वो फर्स्ट गो में ही इतना ज्यादा स्टॉक कर लेंगे उस रेट के ऊपर में कि फर्दर वो मार्केट के अंदर में रेट को क्या कर सकते हैं, डिराइव कर सकते हैं। ये कई बार आरोप लगे। दूसरा यहां से एक और डिराइव किया जा सकता है कि अगर मान के चले सरकार ये कहे कि भाई साहब आपको मार्केट रेट पर खरीदना पड़ेगा, तो ये कहेंगे कि भाई साहब हमारे पास तो हजार यूनिट है, इनको मार्केट में निकाल दो। मार्केट में जैसी आपने सप्लाई करी ऑटोमेटिकली क्या हो जाते हैं, रेट कम हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, रेट कम हो जाते हैं। जैसे ही रेट कम होंगे, दोबारा से रेट कम होंगे, उनको कम रेट पे खरीदना पड़ेगा। तो कई बार ये कहा गया कि जो फार्मर्स ने आरोप लगाया कि जो प्राइवेट एंटिटीज को फायदा पहुंचाने के लिए किया गया, क्योंकि प्राइवेट एंटिटीज के पास में इतना पैसा है कि वो क्या कर सकते हैं, वेयर हाउस बना सकते हैं। वेयर हाउस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी कंट्री की फार्म इंडस्ट्री के अंदर में। जस्ट इमेजिन, अगर मान के चलिए वेयर हाउस ना हो तो यानी कि किसान, फार्मर, या फिर मान के चलिए फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया या कोई ट्रेडर भी कहां पर परचेस करके कहां पर स्टोर करेगा, और अगर वो स्टोर नहीं कर पाएगा, अगर वो उस चीज को स्टोर नहीं कर पाएगा तो उसको ट्रेड कैसे करेगा, बेचेगा कैसे, खराब हो जाएंगे सारी की सारी चीजें। इसके लिए कई बार कहा जाता है कि वेयर हाउस को क्या करना पड़ेगा, हमें मजबूत करना पड़ेगा। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है? सुबह सात बजे से शुरू होता है, तो ये कहा गया है। बाकी मैं कभी आपको क्या करूंगा और दोनों चीजों के बारे में समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है।
तो ये याद रखिएगा, वेयर हाउसिंग डेवलपमेंट अथॉरिटी जो रेगुलेशन अथॉरिटी है उसके बारे में याद रखिएगा। अभी तक क्या होता था, जो रजिस्ट्रेशन होता था वो क्या होता था, ऑप्शनल होता था। अब उसको ये कहा गया कि हम मैंडेटरी कर देंगे। तो प्लीज याद रखिएगा, वेयर हाउसिंग डेवलपमेंट अथॉरिटी जो रेगुलेटिंग अथॉरिटी है वो कब बनी थी, 2017 के अंदर में बनाई गई थी, 2010 के अंदर बनाई गई थी शायद, हाँ 2010 के अंदर बनाई गई थी। कौन से एक्ट के through, development and regulation act, warehousing development and regulation act 2007, इसी में अमेंडमेंट करने की बात की गई है। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, न्यू दिल्ली में। आप समझ पा रहे होंगे दरअसल किसान ये आरोप लगा रहे हैं, किसान ये आरोप लगा रहे हैं कि दरअसल बैक डोर से जो बिल वापस ले लिया गया ना उसको दोबारा से लाने की कोशिश की जा रही है कि जो स्टोरेज कैपेसिटी है, जो स्टोरेज करने की बात है, उनके अंदर में फ्री हैंड उनको प्रोवाइड किया जाए। अब जब उनको फ्री हैंड प्रोवाइड किया जाएगा तो उससे क्या होगा, प्राइवेट एंटिटीज के पास में पैसा है और उसके तहत में वो क्या कर सकते हैं, मार्केट को क्या कर सकते हैं, डिसरप्ट कर सकते हैं, मार्केट को अपने हिसाब से चला सकते हैं, पहली बात। और गवर्नमेंट ये कह रही है कि भाई साहब अगर मान के चलिए हमारे फार्मर की इनकम को हमें डबल करना है तो हमें स्टोरेज कैपेसिटी चाहिए, तभी हम क्या कर सकते हैं, फार्मर्स की इनकम को डबल कर सकते हैं। और स्टोरेज कैपेसिटी कौन लेकर आएगा, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू ही आएगा। यानी कि प्राइवेट जब तक इसके अंदर में इन्वॉल्व नहीं होंगे, सरकार के पास में इतना पैसा अवेलेबल नहीं है कि वो क्या कर सके, स्टोरेज कैपेसिटी अपने खुद के क्या कर सके, एस्टेब्लिश कर सके। क्लियर है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। तो आज के सेशन के अंदर में जो जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है हमने आपके साथ में डिस्कस किया, और मैं एक कोशिश करूंगा कि कल या परसों मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मैं आपके साथ में एक और चीज़ डिस्कस करने की कोशिश करूंगा कि फार्म से रिलेटेड तीनों के तीनों उनको भी हम डिस्कस कर लें, ठीक है। वैसे अगर कभी और बाद में डिस्कस करेंगे, आज वैसे भी बहुत लंबा सेशन हो गया, एक बज के बीस मिनट हो गए, एक घंटा बीस मिनट हो गया, ठीक है। तो प्लीज़ याद रखिएगा। और ग्यारह बजे हमारा सेशन होगा करंट अफेयर के क्विज वाला, उसमें भी सभी के सभी जुड़िएगा। और आज के सेशन के अंदर में जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक थे हमने डिस्कस कर लिए। आई होप आपने इस सेशन को एंजॉय किया होगा, क्योंकि एक सबसे पहले पामला वाला, फिर फॉरेस्ट राइट एक्ट, फिर टोटल फर्टिलिटी रेट, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, पॉवर्टी वाला, ये सारी की सारी चीज़ें। और अगर सेशन पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और ये एक अगस्त से जो बैच थ्री है उसकी फाउंडेशन जो बैच थ्री है उसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी, शाम को छः बजे होंगी, ठीक है। और पी आर टी लाइव ये कोड है अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में, इसको आप क्या करिए, इसको आप एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। छः बजे इसकी क्लासेस होंगी। और आज का क्वेश्चन क्या है, आज का क्वेश्चन आपके लिए ये है, while self sufficiency may be commendable target, India's development goal can't be met without facing the world armed with robust export strategy. आत्मनिर्भर भारत की जब हम बात करते हैं तो इसके अंदर में एक आ गया कि भारत आत्मनिर्भर भारत बन सकता है, लेकिन साथ में ये भी इंश्योर करना पड़ेगा कि वर्ल्ड के साथ में हमें अपने एक्सपोर्ट स्ट्रेटेजी को भी क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। ठीक है, क्लियर है। Thank you so much. इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, Prashant Tiwari पीडीएफ नाम के टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। इंस्टाग्राम और ट्विटर पर आप मेरे साथ क्या कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं, कोई भी डाउट हो किसी को भी, सारी चीज़ें, ठीक है, क्लियर, ठीक है। नहीं, नोट्स बनाने का कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है।
चलें मिलते हैं अगले सेशन के अंदर में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और लाइफ में जो भी मिला है उसका फुली यूटिलाइजेशन करते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।